रास्ता जितना खत्म हो रहा था प्रीति के उत्कंठा उतना बढ़ रही थी कि ओम उसे कहाँ ले जा रहा है। कुछ देर के बाद ओम उसका बाइक रोका एक दो महाले की घर के सामने। वह घर बहुत सुंदर लग रहा था। घर के सामने बहुत सुंदर गार्डन था, जहां पर विभिन्न प्रकार के फ्लावर खिले थे और वह फ्लावर की वजह से वह गार्डन बहुत सुंदर दिख रहा था। छोटे छोटे तितलियां वह फ्लावर के ऊपर बैठ थे और कुछ तितलियां वहां पर उड़ रहे थे। ये दृश्य प्रीति को बहुत आकर्षित लग रहा था। वह ओम को पूछना पूछकर बस कुछ देर चुपचाप वही खड़े कर देख रही थी। ओम ने प्रीति को हिलाकर कहा, क्या हुआ? यहीं पर खड़ी रहकर देखना है क्या? अंदर नहीं जाओगे? प्रीति ने कहा, हाँ, मैं ये सब फूलों को देख रही थी, ये जगह बहुत सुंदर दिख रही है और यह घर भी बहुत सुंदर है, लेकिन ये किसका घर है? तुम मुझे किसके घर में लाए हो? ओम ने कहा, पहले तुम घर के अंदर चलो, फिर तुम्हें पता चल जाएगा ये किसका घर है। इसके बाद ओम ने प्रीति के हाथ पकड़कर रूम के अंदर ले गया है। अब आगे ओम ने बुलाया, माँ, माँ, आप कहाँ हो? किचन से उसकी माँ बाहर आते हुए कहा, क्या हुआ है? मैं यहाँ पर हूँ, तू कॉलेज से आज इतनी जल्दी आ गया। प्रीति को अब समझने में देर नहीं लगी, ये किसका घर है और ओम उसे कहाँ लेकर आया है। वह जाकर ओम के माँ के पैर छुआ। माँ ने कहा, अरे अरे रहने दो, खुश रहो, तुम प्रीति ना? प्रीति ने पूछा, हाँ, लेकिन आपको कैसे पता चला? माँ ने कहा, कैसे पता चला? ऐसे ही पता चल गया, मेरे बेटे ने मुझे कहा था कि आज वह मुझे एक सरप्राइज देगा और मुझे तुझे देखकर पता चल गया कि वह सरप्राइज तू है। ये देखो, मैं तब से तुझे खड़ा करके बस बातें किए जा रही हूँ, आओ हम दोनों बैठकर बात करते हैं। प्रीति मन में सोचने लगी, इसका मतलब ओम कैमा मुझे पहले से जानते हैं। ओम ने शायद हमारे बारे में बता दिया है, लेकिन उन्होंने मुझे कुछ क्यों नहीं कहा? माँ ने कहा, अरे बेटा प्रीति, तुम वहाँ पर क्यों खड़े हो? मेरे पास आ जाओ। अरे ओम, तू जाकर सुनीता आंटी नौकरानी को कह प्रीति के लिए कुछ लेकर आने के लिए। ओम ने कहा, ठीक है माँ। प्रीति ने कहा, अरे नहीं नहीं आंटी, मेरे लिए कुछ भी लाने की जरूरत नहीं है। माँ ने कहा, ऐसे बोलने से कैसे होगा? तू पहली बार मेरे घर पर आया है, मैं तुझे ऐसे नहीं छोड़ूंगी, तू जा बेटा। ओम ने कहा, हाँ माँ। उसके बाद ओम वहां से चला गया। अनिता आंटी को प्रीति के लिए कुछ लेकर जाने के लिए कहकर अपने रूम में चला गया कुछ काम के वजह से। अपने रूम से कुछ देर बाद लौट कर देखा तो उसके माँ और प्रीति बैठकर मुस्कुराते हुए बात कर रहे हैं।
जैसे लग रहा है दोनों एक दूसरे को थोड़ी देर पहले नहीं, कब से जानते हैं। ओम ने आकर अपनी माँ को दो बार बुलाया, लेकिन उसकी माँ ध्यान नहीं दिया और प्रीति के साथ बात करने लगी। प्रीति का भी वही अवस्था थी। ओम वैसे ही वहां पर बैठकर एक घंटा तक दोनों का बात सुनने लगा। फिर उसने कहा, माँ लेट हो रहा है, प्रीति अब घर जाएगी। प्रीति ने कहा, अरे हाँ, बहुत लेट हो गया है, मैं अब घर चलती हूँ। माँ ने कहा, नहीं, तू आज यहाँ से खाना खाकर जाएगी, मैं वो भी तेरे लिए खाना लगाती हूँ। प्रीति ने कहा, नहीं माँ, रहने दो, आज और समय नहीं है, मैं कभी और आकर खा लूँगी। माँ ने कहा, ठीक है, मैं आज तुझे छोड़ रही हूँ, लेकिन तुझे दोबारा आना होगा। जब भी तेरा मन करे मुझे मिलने के लिए आ जाना। ठीक है बेटा, उसे छोड़ कर आ। प्रीति ने माँ के पैर छूकर वहां से घर जाने के लिए निकली। घर जाते टाइम प्रीति ने ओम से पूछा, तुम मुझे तुम्हारे घर लेकर जा रहे थे, फिर मुझे बताया क्यों नहीं? ओम ने कहा, जान, अगर मैं पहले बताता तो तुम अगर जाने के लिए मना करती तो इसलिए नहीं बताया। प्रीति ने पूछा, तुम्हारा घर तो कुमुदपुर में था ना, फिर यहाँ पर यह घर, और मैं आ रही हूँ, तुम्हारी माँ को पहले से पता था है ना? ओम ने प्रीति को इन दोनों के मिलने के पुराने जगह पर लेकर गया और उसे अपने गोद में बिठा कर कहा, प्रीति मैं जो बोल रहा हूँ ध्यान से सुनना। मैंने अपनी लाइफ में बहुत दुख देखी थी। मेरे पापा बिजनेस करना चाहते थे लेकिन और क्या भी, लेकिन उनके बिजनेस बढ़ नहीं रहा था। फिर मैंने उनका हाथ बटाने लूँगा। मैंने आज उनके बिजनेस को रफ्तार से आगे बढ़ाया है और आज हमारी बिजनेस गिने चुने नामों में आता है। इसीलिए पापा बिजनेस हैंडल करते हैं, कभी कभी अगर ज़रूर पड़ता है तो मैं भी उनका साथ देता हूँ, लेकिन मैं अपनी पढ़ाई कंप्लीट करना चाहता हूँ, इसीलिए बिजनेस में अभी इतना इन्वॉल्व नहीं हुआ हूँ। जब हमारे पास पैसा नहीं था हम वापस छोटे घर में रहते थे, लेकिन अब हमारे पास पैसा है, इसीलिए मैंने माँ पापा के सपना पूरा करने के लिए वह घर बनाया और हम वहाँ पर शिफ्ट हो गए। मैंने तुम्हें पहले नहीं बताया था, मुझे डर था कहीं तुम मुझे पैसे वाले समझकर छोड़ ना दो। और हाँ, माँ को नहीं पता था, मैंने बस उन्हें सरप्राइज देने के लिए बात बताया था। प्रीति ने ओम को गले लगाते हुए कहा, तुम चिंता मत करो, मैंने तुम्हें अपने दिल से प्यार किया है, तुम्हारा कोई भी सच है, लेकिन मैं तुमसे दूर नहीं हो सकती। लेकिन तुम्हारे माँ मुझे पहले से कैसे जान लिए और मुझे देखते ही मेरा नाम भी बता दिया? ओम ने कहा, ऐसे ही गैस किया होगा, क्योंकि माँ को पता है मेरा कोई लड़की दोस्त नहीं है और जो भी है माँ उन सबको जानते हैं। प्रीति ने कहा, अगर माँ ने गैस किया है तो ठीक है, लेकिन उनको मेरा नाम कैसे पता चला? तुम तो बता रहे थे उनको मेरे आने के बारे में पता नहीं था।
ओम ने नज़र चुराते हुए कहा, मतलब जान वो बात यह है कि। तभी प्रीति का फोन बजने लगा, फिर उसने फोन उठाकर बात करने लगी। प्रीति फोन में बात करने के बाद ओम को देखकर कहा, मेरे घर से फोन था, घर पर सब मेरे लिए इंतजार कर रहे हैं, तुम जल्दी मुझे घर छोड़ दो। ओम ने कहा, ठीक है, लेकिन तुमने घर पर क्या बताया कि तुम इतने दिन कहाँ हो? प्रीति ने कहा, मैंने कहा कि मेरे एक फ्रेंड का तबीयत खराब था, इसीलिए मैं उसे उसके घर छोड़ने गई थी। ओम ने कहा, अच्छा, इतना झूठ, तुमने सच क्यों नहीं कहा? प्रीति ने कहा, सच बताता, मेरे घर पर मेरे सब दोस्तों को जानते हैं, लेकिन आपको कोई नहीं जानता, क्या बोलती मैं। ओम ने कहा, फिर तूने किसका नाम कहा? प्रीति ने कहा, सीमा। और किसका नाम लेती? ठीक है छोड़ो वह बात, तुम क्या कह रहे थे, मेरा फोन आ गया था तभी। ओम ने कहा, कुछ नहीं। प्रीति ने कहा, अरे हाँ माँ मुझे कैसे जानते हैं? प्रीति इतना कहा ही थी कि ओम ने उसके होठों को अपने होठों से ढक दिया। फिर दोनों एक दूसरे को किस करने लगे। फिर थोड़ी देर के बाद दोनों अलग हुए। प्रीति को छोड़ने के लिए चला गया और कहा, ओ मैडम, तुम्हारे घर के मार्केट आ गया है, तुम यहाँ से उतर कर जाओगे या मैं तुम्हें तुम्हारे घर पर छोड़ने आऊँ? वैसे मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। प्रीति ने कहा, अरे नहीं नहीं, मैं यहाँ से चली जाऊंगी, बाय बाय। ओम ने कहा, I love you and bye bye. Preeti मुस्कुराते हुए अपने घर की ओर चली गई, लेकिन ओम वैसे ही उसे जाते हुए देख रहा था। दूसरी ओर प्रयास जाकर कॉलेज में पहुंचा तो पायल ने उसे देखकर पूछा, आज तुम्हारा इतना लेट कैसे हो गया? प्रयास ने कहा, आज एक बड़ी बिल्ली ने मेरे रास्ता काट लिया ना, इसलिए लेट हो गया। पायल कुछ कहना चाहती थी तभी सुमन और नितिन हाँफते हुए दौड़ कर आए और कहा, अरे दोस्त प्रयास, तुझे कुछ हुआ तो नहीं है ना? प्रयास ने कहा, अरे रिलैक्स, ऐसे क्यों हो रही हो तुम दोनों, अच्छे से सांस ले लो, नहीं तो भगवान के पास टिकट काट कर चले जाओगे। मुझे क्या होगा, मैं तो ठीक हूँ। पायल ने कहा, सच बताओ क्या हुआ है? प्रयास ने कहा, अरे आज जाते टाइम रास्ते में माइकल मिला था और वह मुझे रोककर कह रहा था तुम्हें भूल जाने के लिए, नहीं तो वह मुझे जान से मार देगा। पायल ने गुस्से में कहा, उसका इतना साहस, वह एक बार तूने हाथ लगा कर तो देखें, मैं उसे काट डालूंगी। प्रयास ने मुस्कुराते हुए कहा, डार्लिंग, माइकल ये सब तुम्हारे पापा के कहने पर कर रहा है, इसीलिए याद रखना, आगे जाकर परिस्थिति बहुत जटिल हो जाएगा। किसी भी परिस्थिति में ना टूटकर दोनों एक दूसरे पर विश्वास रखने से ही हमारा रिश्ता और मजबूत हो जाएगा।
इसीलिए तुम ज़्यादा चिंता मत करो और खेल पर ध्यान दो। तो भी पायल के मोबाइल पर उसके माँ का कॉल आया। पायल कभी भी अपनी माँ का फ़ोन रिसीव नहीं करती थी, लेकिन आज उसने अपने माँ का फ़ोन रिसीव किया और कहा, हेलो। दूसरी ओर से पायल की माँ ने कहा, पायल बेटा तुझे तो पता है, तेरे पापा को पता चल गया है कि तू किसी लड़के के बाइक पर बैठे कर घूमने गई थी, इसीलिए वह लड़का कौन है, क्या करता है और उसके एड्रेस और सब कुछ जानने के लिए तेरे पापा किसी को कॉल कर रहे थे, जो मैंने सुन लिया है। तू पहले जो लड़के के साथ बाइक में बैठकर घर आई थी, वह लड़का हमारे घर आया हुआ है और हॉल में बैठा है, लेकिन मुझे अभी पता चला कि वह तेरे पापा के सिंगापुर वाले बिजनेस पार्टनर का बेटा है और तेरे पापा उसके पापा के साथ बात करके तेरे रिश्ता उस लड़के के साथ करने के लिए प्रस्ताव दिया है। पायल नहीं गुस्सा होते हुए कहा, व्हाट, मेरी शादी वह भी वह क्रिमिनल के साथ, इम्पॉसिबल। पायल की माँ ने कहा, बेटा तू चिंता मत कर, तेरे माँ के जिंदा रहते हुए तेरी शादी तेरे नापसंद के लड़के के साथ कभी नहीं होने दूंगी। लेकिन मैं इतना जानना चाहती हूँ कि तू जिस लड़के के साथ घूमने गई थी वह लड़के को क्या तू प्यार करती है? बेटा मुझे सच बोलना, बिना सच जाने नहीं तो मैं तुम्हारी कोई मदद नहीं कर पाऊंगी। पायल ने कहा, हाँ मामा, मैं उसे बहुत प्यार करती हूँ, इसका नाम प्रयास है और उसके पापा पुलिस इंस्पेक्टर है। उसके परिवार बहुत अच्छा है और प्रयास भी मुझे बहुत प्यार करता है। पायल की माँ ने कहा, ठीक है बेटा, तेरी खुशी में मेरी खुशी है, लेकिन उस लड़के को कहना थोड़ा संभल कर रहे और बाकी सब अपडेट तुझे मैं देती रहूंगी, फ़ोन हर टाइम तुम्हारे पास ही रखना। ठीक है बेटा, मैं अब रखती हूँ फ़ोन। पायल ने कहा, ठीक है मामा, बाय। पायल ये सब सुनकर थोड़ा चिंता में पड़ गई थी, उसे थोड़ा घबराहट भी हो रही थी। तभी प्रयास ने पूछा, क्या हुआ डार्लिंग, तुम इतना परेशान क्यों लग रहे हो? किसका कॉल था? ऐसी क्या बात हुई कि तुम चिंता में पड़ गई? पायल ने जाकर प्रयास के पास बैठ गई और उसको को सब कुछ बता दिया जो जो उसने फ़ोन में अपने माँ से बात किया था। पायल को बहुत खुशी हो रही थी कि आज उसकी माँ उसके साथ है, लेकिन उसे दुख भी हो रही थी कि उसके पापा उसके साथ यह सब कर रहे हैं। उसके पापा को अपने बेटी से ज़्यादा बिजनेस और घमंड से प्यार था। उनके सामने पायल की खुशी का कोई मतलब नहीं था। पायल को ये सब सोचते हुए बहुत बुरा लग रही थी। प्रयास पायल की बात शांत मन से सुना और पायल बोलते बोलते खड़ी हो गई थी। उसको वहां पर बिठाते हुए कहा, डार्लिंग तुम चिंता मत करो, कुछ नहीं होगा, सब ठीक हो जाएगा। उस दिन का कॉलेज खत्म करके सब अपने अपने घर चले गए और प्रयास और पायल भी अपने घर आ गए।
जब प्रयास घर पहुंचा तो रितिका और प्रीति घर पहुंच गए थे। प्रीति अपने कमरे में थी और रितिका हॉल में बैठी थी। रितिका प्रयास को आते हुए देखकर उसके पास गई। रितिका ने प्रयास के पास आकर कहा, पहुंच गए भैया, जल्दी आ जाओ, पापा गुस्से में बैठे हैं। तरुण के इतने गुस्से भरी आवाज़ सुनकर प्रयास मन ही मन सोचा, आज पापा को हुआ क्या है? प्रयास ने रितिका को खींचकर एक कोने में ले गया और पूछा, हुआ है और मैंने क्या किया है जो पापा मेरे ऊपर इतने गुस्से में हैं? रितिका ने कहा, भैया आपके प्रेम पुराण किसी ने शायद पापा को सुना दिया है, इसीलिए पापा इतने गुस्से में है। आज तो आप गए। किचन का अंदर से रूपा की आवाज़ आ रही थी। रितिका फोन लेकर आ, मैं प्रयास को कॉल करता हूँ, वह इतनी देर तक कहाँ रह गया है? कॉलेज तो कब से खत्म हो गया होगा। उसका पता है उसके पापा ये सब पसंद नहीं करते, फिर भी वह ये सब करके घर में अशांति फैला रहा है। रितिका वहां पर आकर कहा, माँ भैया आ गए हैं, आपको कॉल करने की जरूरत नहीं है। किचन के अंदर से गुस्से में रूपा बाहर निकल आई और उसके साथ जूही भी बाहर आई। और रूपा ने कहा, बेटा तू और कितने बुरा हाल माँ का करना है, तेरे छोटी सी उम्र से बाहर के झगड़े को लेकर तेरे पापा आज तक मुझे सुनाते हैं, इसीलिए बाहर पढ़ने के लिए भेजा था, लेकिन आते ही तूने माइकल के साथ झगड़ा करके सिर फोड़ लिया था और सिर पर बैंडेज लगा था, लेकिन जिसके वजह से हुआ था तू उसको ही प्यार कर बैठा। पापा ये सब सुनकर गुस्से में बैठे हैं, मैं तुझे और हेल्प नहीं कर सकता, तू जा, तुझे जो कहना है तेरे पापा को कह। जूही ने कहा, रूपा तू इतना चिंता मत कर, मुझे पता है हमारा बेटा है, कोई गलत काम नहीं करेगा, इसलिए उसने जो भी किया होगा सोच समझ कर क्या होगा। प्रयास बेटा तू जाकर तरुण से बात कर और जो जो भी सच है तू उसे बता, वह समझेंगे। मैं तुम्हारे साथ हूँ बेटा। प्रयास ने कहा, thank you बड़ी माँ, और माँ तुम चिंता मत करो, तुम पहले बताओ पापा कहाँ पर है। रूपा ने उसे कहा, बेडरूम में बैठे हैं। प्रयास ने जब करते करते धीरे से पापा के रूम में घुसने जा रही थी तभी उसका फोन बजा, फिर उसने बाहर आकर फोन रिसीव किया। प्रयास ने कहा, हेलो। दूसरी ओर से आवाज आया, क्या चल रहा है सब, मजा आया या नहीं? तेरे पापा को पता चलने के बाद तेरे फिल्म बहुत जमेगा। प्रयास ने कहा, अरे बंदर के चेहरे वाला, तो फिर यह सब खेल तेरा है, मुझे लगा ये सब चोरी छुपे वाला काम कोई नीच लोग का होगा। माइकल ने गुस्से में कहा, प्रयास तू मुझे नीच लोग कह रहा है, तेरा इतना साहस। प्रयास ने कहा, अरे बंदर, तू मेरा साहस देखा कहाँ है, जस्ट वेट एंड वॉच। तभी पीछे से रूपा ने कहा, अरे प्रयास, तेरे पापा तुझे रूम में बुला रहे हैं ना, तू वहां पर खड़ा होकर फोन में क्या कर रहा है?
प्रयास ने कहा, हाँ माँ, मैं अभी जा रहा हूँ। माइकल ने कहा, जाए प्रयास जी, पापा के राम वाणी सुनने के लिए। इतना कहकर वो जोर जोर से हंसने लगा। प्रयास ने गुस्से में फोन कट कर दिया और वहां से तरुण के रूम में चला गया। तरुण बेड पर बैठा था और प्रिया जाकर उसके सामने बेड पर बैठ गया। तरुण ने उसे देखा और पूछा, प्रयास, पढ़ाई कैसे चल रहा है? प्रयास ने कहा, हाँ पापा, पढ़ाई अच्छा चल रहा है। तरुण ने कहा, मैंने जो सुना वह सब क्या सच है? पढ़ाई करने की उम्र में ये सब बेकार काम, तुझे पता है या नहीं मुझे ये सब पसंद नहीं है। तुझे मैं वार्निंग दे रही हूँ, तुम उस लड़की को भूल जाओ और पढ़ाई में ध्यान दें, नहीं तो कॉलेज बंद करके घर पर बिठा दूंगा, नहीं तो तेरे बड़े पापा के साथ कंपनी में काम करने भेज दूंगा। मैं मना नहीं कर रहा हूँ प्यार करने के लिए, लेकिन पहले पढ़ाई कंप्लीट कर अपने पैरों पर खड़े हो, फिर जाकर यह सब करना। प्रयास बस तरुण की बात सुनकर कांप रहा था। किसका साहस होगा अपने पापा के सामने कुछ कहने का। तरुण ने फिर से कहा, अब यहाँ से जा, लेकिन याद रखना मेरा तेरे ऊपर नजर रहेगा, क्योंकि मैं बाहर के लोगों की बात सुनकर उसके ऊपर विश्वास करके तेरे ऊपर कोठा होना नहीं चाहता हूँ। लेकिन जिस दिन मैं खुद अपनी आंखों से देखूंगा उसी दिन तुम मुझे ठीक से पहचानेगा। अब यहाँ से जा, और हाँ, उस फोन का व्यवहार जितना कम करेगा तेरे लिए और इस परिवार के लिए उतना ही अच्छा होगा। प्रयास वहां से चला गया और अपने रूम में जाकर चुपचाप बैठ गया। फिर सोचने लगा, उसके कुछ दिनों का प्यार और सत्ता क्या वह खो देगा। लेकिन उसने तो पायल को प्रॉमिस किया था कि जो भी हो जाए वह दोनों के प्यार को एक अटूट बंधन में बांध कर रखेगा। अगर पापा को फिर से पता चला तो वह मर जाएगा। फेसबुक कुछ समझ में नहीं आता तो क्या करेगा। वह आज पायल को समझा रहा था कि ना डरने के लिए और चिंता ना करने के लिए, लेकिन आज वही उस परिस्थिति में फंस चुका है। थोड़ी रूपा तरुण को समझा रही थी, इतना चिंता क्यों कर रहे हो, तुम्हारा तबीयत खराब हो जाएगा। तरुण ने कहा, नहीं रूपा, मैं मेरा बेटा एक लड़की को प्यार करता है उसके वजह से चिंतित नहीं हूँ, क्योंकि मैंने भी कभी तुमसे प्यार करके शादी किया था, लेकिन उसको और कोई लड़की नहीं मिली। उस प्रताप छोट रया के लड़की से ही प्यार कर बैठा। मैं मेरे भाई के जैसे साले साले को खो चुका हूँ, अब उसके जैसे मेरे बेटे को खोना नहीं चाहता रूपा। ये सुनकर रूपा की आंखों से भी आंसू आ गई थी। फिर उसने अपने आंसू को साफ करके कहा, फिर तुमने उसे सच बात क्यों नहीं बताया? अगर उसे पता चलेगा तो शायद वह सुधर जाएगा। थोड़ी तरुण ने कहा। तरुण ने कहा, रूपा, प्रेस को ये सब बात बताने का सही टाइम नहीं आया है, जब सही टाइम आएगा मैं खुद उसे सब कुछ बता दूंगा। रूपा ने कहा, ऐसे ना हो कि जब तक तुम उसे सब कुछ सच बताओ तब तक बहुत कुछ हो चुका हो, तभी तुम चाह कर भी कुछ नहीं कर पाओगे, और तभी सच बताकर क्या फायदा।
तरुण ने कहा, हम उस इंसान से दूर रहने के लिए यहाँ पर आकर सेटल हो गए थे, लेकिन भाग्य का खेल देखो, वही इंसान आज एक बड़ा बिजनेसमैन बन गया है और यहाँ पर आकर पहुँच गया है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि मेरा बेटा उसके बेटी से प्यार करता है। हे भगवान, ये सब सोचती हूँ तो मेरा सिर में क्या हो जाता है। रूपा ने कहा, तुम चिंता मत करो, मुझे लगता है प्रयास आपके बात मानकर उस लड़की को शायद भूल जाएगा। तरुण ने कहा, प्रयास अगर उस लड़की को भूल जाएगा तो मुझे चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर वह मुझे झूठ बोलकर फिर से मेरे पीछे वही सब करेगा तो मैं कुछ नहीं कर सकता, क्योंकि उसके मामा ने भी तो मुझसे प्रॉमिस करके झूठ बोला, फिर जाकर यह सब हुआ था। तुम्हारे मम्मी पापा की मृत्यु के बाद मैं तुम्हारे भाई रुद्र को अपना भाई मानता था, इसीलिए वह भी मुझे अपने भाई के जैसा सलमान जाता था, लेकिन उसके एक ही गलती ने सब कुछ पलट दिया और उसको हम सबको छोड़कर इस दुनिया से जाना पड़ा। मैं यही हाल प्रयास का नहीं देखना चाहता हूँ। रुद्र के गम आज तक मैं भूल नहीं पाया हूँ। मैं और मौसम नहीं सहन कर पाऊंगा। तुम जानते हो ना, मैं इसी पॉलिटिक्स खून खराबा की वजह से अपने इतनी बड़ी कुर्सी छोड़ दिया और यहाँ आकर देश सेवा के पुलिस इंस्पेक्टर बन गया। वो सब से हम लोग अभी अभी बाहर निकले हैं। रूपा ने अपने आंसू पूछते हुए कहा, तुम चिंता मत करो, मैं प्रयास को समझा दूंगी, उस लड़की को भूल जाए, और मुझे विश्वास है प्रयास कभी भी ऐसा काम नहीं करेगा जो तुम नहीं चाहते हो। दूसरी ओर प्रयास अपने रूम में बैठकर सोच रहा था, हे भगवान, आप मुझे किस परिस्थिति में पहुंचा दिया, इधर भी खाए उधर भी खाए जाऊं तो मुझे कहाँ जाऊं। अगर पापा के बात मानूं तो मुझे पायल को अनदेखा करना पड़ेगा, और अगर पायल के साथ अपने प्यार को आगे बढ़ाओ तो पापा के लिए डिसरिस्पेक्ट होगा। पायल को खुश करने के लिए मम्मी पापा का निंदा नहीं कर सकता, और मम्मी पापा को खुश करने के लिए भाई को अनदेखा नहीं कर सकता। लेकिन रूत मामा के साथ क्या हुआ था? क्या पापा पायल के पापा प्रताप छोट राय को पहले से जानते हैं? हे भगवान, मेरे साथ यह सब क्या हो रहा है? जो भी हो मुझे इस रहस्य को ढूंढना होगा, चाहे दर्द हो, लेकिन मैं इस रहस्य को ढूंढ कर रहूंगा। तभी प्रयास के फोन बजने लगा। फोन पायल कर रही थी। प्रयास सोच रहा था वह पायल के फोन रिसीव करे या नहीं। उसका दिमाग ना कह रहा था, लेकिन दिल पायल से बात करने के लिए कह रहा था। इसीलिए प्रयास चारों ओर नजर दौड़ाकर पायल की बोली रिसीव करने जा रहा था। तभी रूपा ने आकर प्रयास के हाथ से मोबाइल खींच लिया और किसी ने कॉल किया है देखने लगी। रूपा ने देखा कि पायल कॉल कर रही है। रूपा ने कहा, प्रयास तो बिल्कुल भी नहीं सुधरेगा ना। तेरे पापा ने तुझे इतना समझा कर कहा कि उस लड़की को भूल जाने के लिए, लेकिन तेरे लिए वह लड़की सेट बहुत कीमती है, हम नहीं। प्रयास कुछ कहना चाह रहा था, लेकिन रूपा ने गुस्से में फ़ोन लिया और स्विच ऑफ कर दिया।
प्रयास के फ़ोन न उठाने से पहले फिर से प्रयास को कॉल लगाया, लेकिन ये क्या, फ़ोन स्विच ऑफ दिखा रहा है। पायल मन ही मन सोचने लगी, प्रयास को कुछ प्रॉब्लम हुआ क्या? वो तो ऐसे कभी नहीं करते हैं, जब भी कॉल करूं वो जल्दी उठा लेते हैं, लेकिन आज ऐसा क्या हुआ है जब कॉल नहीं रिसीव किया और फ़ोन स्विच ऑफ हो गया। कुछ तो बात है जो मुझे नहीं पता है, पता कैसे करूं, किसे पूछूं? तभी उसके दिमाग में प्रयास की फ्रेंड नितिन की बात याद आया। फिर पायल ने लेट न करते हुए नितिन को कॉल लगाया और उसको प्रयास के बारे में पूछा। नितिन, तुम्हें प्रयास के बारे में कुछ पता है क्या? वह मेरा फ़ोन नहीं उठा रहा है, उसका मोबाइल स्विच ऑफ दिखा रहा है। नितिन ने उसे कहा, पायल तुम चिंता मत करो, मैं उसकी बहन रितिका से बात करके तुम्हें बताता हूँ। नितिन को हाँ कहकर पायल ने फ़ोन कट कर दिया। नितिन ने रितिका को कॉल किया। रितिका, मैं नितिन बोल रहा हूँ, प्रयास का फ़ोन क्यों नहीं लग रहा है? पायल बहुत चिंता में है। रितिका ने कहा, नितिन भाई, भैया का फ़ोन मम्मी के पास है, इसलिए भैया शायद पायल दीदी से बात नहीं कर पा रहा है। आपका दीदी को कहना जब घर पर कोई नहीं रहेगा मैं भाई के साथ उनका बात करा दूंगी। ठीक है, अब मैं फ़ोन रखती हूँ। नितिन रितिका से बात करने के बाद पायल को फ़ोन करके सब कुछ बता दिया। पायल को थोड़ा चिंता हो रही थी कि रियाज के घर में क्या हुआ होगा और प्रयास किस हाल में होंगे। उसको कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि वह क्या करें। बस बैठ बैठ कर इंतजार कर रही थी कि कब प्रयास का कॉल आए और उससे बात करें। तरुण, रूपा और जूही मार्केट गए तो रितिका को और प्रीति को प्रयास के ऊपर नज़र रखने के लिए कहा। उन सब के जाने के बाद रितिका प्रयास के पास आई और कहा, भैया ये लो फ़ोन और आप पायल दीदी से बात कर लो, वह बहुत टेंशन में है और नितिन भैया को कॉल किया था और तेरे बारे में पूछ रहे थे। नितिन भाई मेरे पास कॉल किया था और तुझे बताने के लिए कहा था। प्रयास ये सब सुनकर रितिका को देख रही थी। उसको विश्वास नहीं हो रहा था कि जो लिखते हैं उसके टांग खींचने में एक भी मौका नहीं छोड़ती थी, आज वह उसके हेल्प कर रही थी। उसको समझ में नहीं आया था वह क्या कहें। प्रयास को कुछ न कहते हुए देखकर रितिका ने कहा, भाई आप मुझे क्या नहीं देखे जो देख रहे हैं, जल्दी बात कीजिए, प्रीति दीदी बाहर खड़ी है और चौकी कर रही है, कोई आना जाए। हेलो फोन, अब जल्दी बात कर लो, हम दोनों बाहर खड़े हैं। प्रयास ने मन में सोच रहा था, जो बहन हर टाइम झगड़ा करती रहती थी, लेकिन आज वही दो बहनें उसके हेल्प कर रहे थे। शायद ऐसा ही होता है भाई बहन का प्यार, सब रिश्ते से न्यारा रिश्ता। प्रयास ने पायल को कॉल किया। पायल ने जैसे फ़ोन रिसीव किया उसको पता चल गया कि यह फ़ोन प्रयास का है, तो वह जोर जोर से रोने लगी। प्रयास पायल को रोते हुए देखकर वह भी थोड़ा इमोशनल हो गया।
प्रयास ने कहा, पायल, हमारे घर पर सबको पता चल गया है, माइकल ने सब कुछ पापा को बता दिया है। और एक बात है, मेरे पापा तुम्हारे पापा को पहले से जानते हैं। मुझे लग रहा है दोनों के बीच में कोई पुरानी दुश्मनी है। तुम तुम्हारे माँ को ये सब के बारे में पूछ सकते हो क्या? पायल ने कहा, प्रयास, मैं ट्राई करूंगी लेकिन मैं मेरी माँ से इतना क्लोज नहीं हूँ। प्रयास ने कहा, डार्लिंग, मुझे नहीं लगता है मेरी माँ मुझे मेरे मोबाइल देंगे, इसीलिए तुम अगर कुछ अर्जेंट हो तो रितिका को कॉल करना। पायल ने कहा, ठीक है, लेकिन मैं क्या करूं? पापा उस माइकल के साथ मेरे शादी कराने में तुले हैं। वह माइकल उसके पापा के साथ हमारे घर पर हर टाइम आता है। उसके घर वाले कह रहे हैं कि इस महीने के अंदर दोनों का एंगेजमेंट कर देंगे। मुझे कुछ भी रास्ता नहीं दिखाई दे रहा है प्रयास। प्रयास ने भी कहा, मुझे भी कुछ समझ में नहीं आ रहा है, मैं क्या करूं? पायल ने रोते हुए कहा, मैं तुम्हारे बिना जी नहीं पाऊंगी प्रयास। प्रयास ने कहा, डार्लिंग, तुम अगर ऐसे रहोगे तो मैं भी कमजोर हो जाऊंगा, मैं तुमसे बात कर पाऊँ या नहीं लेकिन तुम सिर्फ मेरे हो। और वह माइकल का खेल रुको मैं खत्म करूंगा। पायल ने कहा, प्रयास, तुम मेरे पास आ जाओ ना, मैं तुम्हारे कंधे पर सिर रखकर सब दुख दर्द को भूल जाना चाहता हूँ। प्रयास ने कहा, डार्लिंग, मुझे भी तुम्हारे पास जाने के लिए बहुत ही मन है, लेकिन क्या कर सकते हैं, नहीं जा सकता। तुम अपना ध्यान रखो, हम दोनों जल्दी मिलेंगे, लेकिन तब तक तुम्हें मुझ पर विश्वास रखना होगा। अब मैं फ़ोन रखता हूँ, मम्मी पापा कभी भी आ सकते हैं। अगर कुछ अर्जेंट हुआ तो रितिका को या प्रीति को कॉल कर लेना। पायल कुछ नहीं कह रही थी, बस रो रही थी। प्रयास ने फ़ोन कट कर दिया। प्रयास ने रितिका को फ़ोन दिया तो रितिका ने पूछा, क्या हुआ भैया, क्या आप उससे बात नहीं किया? इतनी जल्दी फ़ोन दे रहा है। प्रयास ने कहा, मैंने उससे बात किया लेकिन वह बहुत रो रही है, इसलिए ज़्यादा पार करने के लिए मन नहीं हुआ। रितिका ने कहा, ठीक है भैया, हम लोग सोचते हैं आगे क्या करना है। पायल घर पर रहती थी, उसके पापा ने उसका कॉलेज जाना बंद कर दिया था। वो बस अपने रूम में रहती थी और रोती थी। प्रयास का भी कॉलेज जाना बंद हो गया था, वह भी घर पर था। ऐसे ही दो दिन बीत गया था। आज रितिका के कॉलेज में खेल था और रितिका पहली बार दूसरे कॉलेज के स्टूडेंट के साथ पार्टिसिपेट की थी। खेल चल रहा था लेकिन रितिका बहुत थक गई थी। रितेश भी बैठकर रितिका का खेल देख रहा था। जब उसने देखा रितिका हार मानने वाली है तभी रितेश का आवाज आया, रितिका तुम जरूर जीतोगे, तुम कर सकते हो। रितेश के ये दो लाइन सुनकर रितिका के शरीर में और मन जैसे ताकत आ गई थी। ग्राउंड में बैठे हुए सब बच्चे चिल्ला रहे थे, रितिका तुम आगे जाओ, तुम हमारे कॉलेज की जावेलिन क्वीन हो, तुम निश्चित रूप में जीतोगे, तुम कभी भी हार नहीं सकते, हमें तुम्हारे ऊपर विश्वास है।
आप लोगों को जानकर आश्चर्य होगा कि वह खेल ऐसा था कि दोनों तरफ के पार्टिसिपेट अपने अपने एक पैर से एक दूसरे के साथ गंजा फैन के जैसे घुटना पर लड़ाई करेंगे। इस खेल को कुछ लोग कहते हैं गंजा लड़ाई। ये खेल बहुत मुश्किल है, लेकिन रितिका बहुत अच्छे से खेल रही थी। कुछ देर में उसने बहुत स्टूडेंट को हरा दिया था। लास्ट में रितिका जीत गई थी दूसरे कॉलेज के बच्चों से। तभी प्रोफेसर आकर कहते हैं कि वेल डन रितिका, हमारा कॉलेज नंबर वन पोजीशन में है, मैं बहुत खुश हूँ। ये सब रितिका की वजह से हुआ है। रितिका मॉनिटर बनने के बाद अच्छा काम कर रहा है, सब कुछ अच्छे से हैंडल कर रही है। अब तुम थक गए होगे, अब तुम लोग सब अपने अपने घर जाकर रेस्ट करो। फिर प्रोफेसर वहां से चले गए। रितिका ने रूबी को देखकर कहा, रूबी सुन, मैं बहुत थक गई हूँ, हाथ में बहुत पेन हो रहा है, यहाँ से उठकर जाने के लिए भी मन नहीं हो रहा है। रूबी ने कहा, ठीक है तू बैठ जा, मैं तेरे हाथों में मालिश कर देती हूँ, तुझे थोड़ा अच्छा लगेगा। ये सब रितेश दूर से खड़ा कर देख रहा था। तभी उसका कोई दोस्त रितेश को बाहर से बुलाया और रितेश भी बाहर से चला गया। रितिका ने रूबी को कहा, पता है रूबी, आज का खेल बहुत मज़ेदार था। खेल के लास्ट तक मुझे लग रहा था मैं हार जाऊंगी, लेकिन जब रितेश को आज मुझे उत्साह देते हुए सुना, तब जैसे मेरे शरीर में और मन में ताकत भर गया। लेकिन तू कहाँ गई थी, मैं तुझे नहीं देख पाया। क्या मेरी खेल तुझे अच्छी नहीं लगती है जो तू गायब थी? रूबी ने कहा, अरे रितिका, मुझे थोड़ा अलग तरफ से काम था ना, इसलिए मैं नहीं आ पाया तेरे खेल देखने के लिए। रितिका तो तू फिर आज तूने दिन भर खेल में ही बिता दिया, सच में तू एक पगली है। तो फिर तो आज तुझे रितेश के साथ बात करने के लिए टाइम नहीं मिली होगी। रितिका ने कहा, हाँ, आज पूरा दिन तो खेल में ही चला गया, क्यों क्या हुआ? रूबी ने कहा, रितिका तू सच में एक पागल है। मैं तो सोची थी तुझे जितना टाइम मिलेगी तू उतना टाइम रितेश के साथ बताएगा और बात करेगा, लेकिन तू इतना बुद्धू है मुझे पता नहीं था। तुझे पता है रितेश के पीछे कितने लड़की पागल है और उसके पीछे पड़े हैं। ठीक है जाने दे उस बात को, चल घर चलते हैं। फिर दोनों घर चले गए। घर जाकर रितिका ने देखा कि प्रीति अभी तक घर नहीं आया है। उसे पता था कि आज प्रीति के कॉलेज में फंक्शन है। प्रीति के कॉलेज में आज फंक्शन था और लड़कियों का ड्रेस कोड था साड़ी और लड़कों के ड्रेस कोड था कोट पहन के आना ब्लैक कलर का। सब स्टूडेंट अगर टाइम में कॉलेज में पहुंच गए थे। ओम भी कॉलेज पहुंच गया था, लेकिन उसके आंखें तो प्रीति को ही ढूंढ रहा था, लेकिन उसका प्रतीक कहीं पर भी दिखाई नहीं दे रहा था। इसीलिए ओम ने उसे कॉल लगाया। ओम ने कहा, हेलो जान, तुम कहाँ हो? प्रीति ने कहा, ओम, पीछे के गेट से कॉलेज आ गई थी और अभी कॉमन रूम में हूँ।
ओम ने और कुछ नहीं कहा और फोन काट दिया और प्रीति के उसके सामने आने का इंतजार करने लगा। कुछ देर के बाद प्रोग्राम शुरू हो गया और पहले एक लड़की ने ओडीसी डांस करके प्रोग्राम शुरू किया, फिर उसके बाद दूसरा कार्यक्रम शुरू हो गया। कॉलेज के प्रोफेसर सब कुछ कुछ लेक्चर दिया, फिर एक प्रोफेसर ने कहा, अगर बच्चों का कोई मनोरंजन प्रोग्राम है तो आप लोग शुरू कर सकते हैं। तभी राकेश ने कहा, पहले सॉन्ग होगा, उसके बाद डांस, फिर लास्ट में कपल डांस। राकेश ने जो जो बच्चे पार्टिसिपेट किए थे सबका नाम लेकर बुलाया। सब आकर गाना गाकर गए। गाना सुनकर ऐसे लग रहा था जैसे वह सब इस दिन के लिए पहले से रेडी करके रखे थे। ऐसे ही सब स्टूडेंट का खत्म होने के बाद लास्ट में प्रीति का नाम आया। राकेश ने प्रीति का नाम अनाउंस किया। प्रीति जाकर स्टेज के ऊपर खड़ा हो गया। प्रीति के सब देखकर देखते ही रह गए। प्रीति आज बहुत सुंदर लग रही थी। उसने रेड कलर की ब्लैक बॉर्डर वाला साड़ी पहनी थी। हल्का मेकअप और खुले बाल उसकी सुंदरता को दोगुना कर रहा था। वह कहर ढा रही थी। ओम जैसे प्रीति को देखकर अपने पलके झपकाना भूल गया था। एक बस प्रीति को नहा रहा था। प्रीति ने गाना शुरू किया। वह गाना बहुत रोमांटिक था। लास्ट लाइन को उसके साथ सब बच्चे मिलकर गाए। फिर प्रीति सबको धन्यवाद कहकर स्टेज से नीचे उतर गया और ओम को ढूंढने लगी, लेकिन हम उसे नजर नहीं आ रहा था। लेकिन तभी बहुत सारे बच्चे आकर उसके साथ दोस्ती का हाथ बढ़ा रहे थे। ऐसे ही कुछ देर वह ओम को ढूंढने के बाद लास्ट में वह जाकर राकेश को पूछा ओम के बारे में। प्रीति ने कहा, राकेश, ओम कहाँ है? मैं उसे नहीं देख पा रहा हूँ। राकेश ने कहा, अरे प्रीत, वो तो अभी यहीं पर था, लेकिन पता नहीं कहाँ चला गया। प्रीति ने कहा, हाँ, फंक्शन शुरू होने से पहले मुझे उन्होंने कॉल किया था, लेकिन अभी पता नहीं कहाँ चले गए। राकेश ने कहा, प्रीति तुम चिंता मत करो, कहीं काम से गया होगा, वापस आ जाएगा। लेकिन तुम आज बहुत सुंदर लग रही हो, अगर कोई भी तुम्हें देखेगा तो पहली नज़र में प्यार कर बैठेगा। प्रीति ने कहा, थैंक यू राकेश, लेकिन मैं इसी कॉलेज की हूँ और मुझे सब जानते हैं और देखा भी है। ठीक है, मैं चलती हूँ। राकेश ने कहा, ठीक है। उसके बाद फंक्शन का दूसरा प्रोग्राम शुरू हो गया। प्रीति फिर भी ओम को ढूंढ रही थी। फंक्शन खत्म होने आया था, लेकिन ओम का कोई अता पता नहीं था। लास्ट प्रोग्राम सिर्फ कपल डांस बाकी था। तभी फिर आपके स्टेज के ऊपर आया और कहा, प्लीज़ आप लोग अपने अपने डांस पार्टनर को लेकर रेडी रहे, कुछ देर के बाद हमारे कपल डांस शुरू हो जाएगा। सब अपने अपने कपल के साथ रेडी होकर बैठे थे। कुछ देर के बाद राकेश फिर से स्टेज के ऊपर आया और कहा कि सब कपल अपने अपने पार्टनर के साथ स्टेज के ऊपर डांस करेंगे, फिर लास्ट में सब मिलकर डांस करेंगे। उसके बाद राकेश ने एक एक कपल का नाम लेकर बुलाया और वो लोग जाकर अपने अपने पार्टनर के साथ परफॉर्मेंस दिया।
दूसरी तरफ प्रीति ओम को बहुत ढूंढा लेकिन उसे ना पाकर दुखी मन से बैठी थी। तभी उसकी दोस्त सीमा पर पहुंच गई। सीमा ने कहा, तू तो उसे चारों तरफ ढूंढ लिया है, फिर भी वह कहीं नहीं दिखाई दे रहा है। यहाँ पर दुखी मन से बैठने से क्या होगा, चल डांस देखते हैं। प्रीति ने कहा, नहीं मुझे मन नहीं है, तू जाकर देख, मैं यहीं पर बैठी हूँ। सीमा ने कहा, सब स्टूडेंट वहाँ पर है, तू अकेला यहाँ पर बैठकर क्या करेगी, तू नहीं जाएगी तो मुझे अकेला लगेगा, चलना प्लीज़। प्रीति ने कहा, ठीक है चल। फिर प्रीति और सीमा जाकर डांस परफॉर्मेंस देखने लगे, लेकिन प्रीति मन ही मन ओम को ढूंढ रही थी। ऐसी कुछ देर के बाद सब परफॉर्मेंस खत्म हो गया और राकेश ने स्टेज के ऊपर आकर कहा, सब कपल आ जाओ, मिलकर एक साथ डांस करते हैं। राकेश की इस बात से प्राय सबने एग्री हुए और सब डांस करने के लिए रेडी हो गए। प्रीति मन में सोच रही थी, अगर अभी ओम यहाँ पर होता तो वह उसके साथ डांस करती। सीमा ने कहा, हम दोनों भी डांस करते हैं। प्रीति ने कहा, सीमा, ये कपल डांस है, यहाँ पर कोई बरजात्री नहीं जा रहा है जो तू डांस करेगी। अगर तुझे इतने डांस करने का मन है तो जा, तेरे लिए कोई पार्टनर ढूंढ ले। सीमा ने कहा, ठीक है, तू मेरा ही पर इंतजार कर, मैं अभी आती हूँ। प्रीति देसी वहाँ पर खड़ी थी, तभी राकेश उसके पास आया और उसे कहा, प्रीति तुम यहाँ पर अकेले क्यों खड़े हो, क्या तुम मेरे साथ डांस करोगे? प्रीति ने कहा, नहीं, सीमा अभी मेरे साथ थी, वह गई है अपने लिए डांस पार्टनर ढूंढने के लिए। राकेश ने फिर से कहा, फिर तुम अकेले क्यों खड़ी हो, चलो मेरे साथ डांस करो। प्रीति ने कहा, मैं नहीं नहीं, मुझे डांस करना नहीं आएगा। राकेश ने जिद करते हुए कहा, प्रीति, यहाँ पर कोई कंपटीशन नहीं चल रहा है जो तुम्हें सीखना पड़ेगा, प्लीज आ जाओ। तभी प्रीति ने जोर से चिल्लाया, ओम। तभी राकेश पीछे घूमकर देखा तो ओम उसके पीछे से धीरे धीरे आ रहा था। प्रीति ने कहा, तुम कहाँ चले गए थे, पता है मैं तुम्हें कितना ढूंढ रही थी। ओम ने पूछा, किस लिए मुझे ढूंढ रही थी? प्रीति ने कहा, नहीं ऐसे ही ढूंढ रही थी, कोई कारण नहीं है। ओम ने कहा, ठीक है, मेरे साथ डांस करोगे? प्रीति ने उसी टाइम राकेश को देखने लगी और बोली, वाह। ओम ने कहा, क्या हुआ? प्रीति ने कहा, तुमसे पहले राकेश। राकेश ने प्रीति की बातों को कंप्लीट होने से पहले कहा, अरे प्रीति अकेली थी ना, इसीलिए मैं उसे डांस के लिए बुला रही थी, अब तो तू आ गया है ना, जाओ तुम दोनों डांस करो। ओम ने कहा, लेकिन तू। तभी सीमा वहां पर पहुंच गई और कहा, जानती है प्रीति, मैं आधा घंटा से डांस के लिए कोई पार्टनर ढूंढ रहा हूँ लेकिन कोई मिल ही नहीं रहा है। ओम ने कहा, है ना, डांस करने के लिए पार्टनर यहीं पर है, लेकिन तुम अगर और कोई ढूंढोगे तो तुम्हें कैसे मिलेगा।
सीमा ने पूछा, कहाँ है? ओम ने राकेश की तरफ इशारा करते हुए कहा, ये तुम्हारे सामने रहा। राकेश ने कहा, अरे नहीं मैं। ओम ने कहा, तू तो अभी कह रहा था प्रीति के साथ डांस करेगा, लेकिन अभी मना कर रहा है, प्लीज करना। समीर ने और मना नहीं किया, सीमा के साथ डांस करने के लिए राजी हो गया। फिर चारों स्टेज पर के डांस करने के लिए एक सुंदर रोमांटिक गाने में सब सुंदर स्टेप के साथ डांस करने लगे। प्रीति को बहुत अच्छा लग रहा था, वह मन में सोच रही थी, ये पल ऐसे ही रुक जाती तो मैं इस सुंदर पल को बांध कर रखती। पूरे जीवन भर अगर तुम्हारे हाथ पकड़ ऐसे मुझे रहने का मौका मिल जाएगी तो मैं तो कभी भी नहीं सोचा को हाथ से जाने नहीं दूंगी। कुछ देर बाद प्रीति के भावना के साथ साथ गाना भी खत्म हुआ। सब अपने अपने जगह पर लौट गए थे। जब प्रीति जाने के लिए पलटती है तभी उसके हाथ में कोई पीछे से पकड़ा हुआ था। उसने घूमकर देखा तो हठात लाइट ऑफ हो गया। लाइट ऑफ होते ही चारों तरफ अंधेरा हो गया। प्रीति डर गई थी और ओम को ढूंढ रही थी। सभी एक स्पॉट लाइट जल उठा और वह प्रीति के ऊपर था। प्रीति को कुछ समझ में नहीं आ रही थी कि हाँ क्या हो रहा है। ये सब सोचने के बाद प्रीति पीछे घूमकर देखा तो वह आश्चर्य हो गई। ओम घुटनों पर बैठा है। फिर ओम ने कहना शुरू किया, प्रीति, मैं तुम्हें मेरा पहला प्यार बनाकर अपने दिल में पूरे जीवन सजा कर रखना चाहता हूँ। क्या तुम मुझे अनुमति दोगे? पूरे जीवन तुम्हारे हाथ पकड़कर चलने के लिए सपना देख रहा हूँ। उस सपने को पूरा करने के लिए सिर्फ तुम्हारा साथ चाहिए। तुम क्या मुझे यह मौका नहीं दोगे? ओम के बात खत्म होते ही प्रीति ने उसे गले लगा लिया, क्योंकि ओम ने उसे पहले मोबाइल में प्रपोज किया था, लेकिन आज सबके सामने उसे प्रपोज किया था। वह भी बहुत रोमांटिक अंदाज में, तो प्रीति को बहुत अच्छी लगी थी, इसीलिए बहुत थोड़ा भावुक हो गई थी और ओम के गले लगे हुए रोने लगी। तभी सबने ताली बजाया। ताली की आवाज़ सुनकर दोनों होश में हैं और एक दूसरे से अलग हुए। तभी ओम ने एक अंगूठी निकाला और प्रीति की उंगली में पहना दिया और उसके हाथों को चुम लिया। तभी चारों तरफ लाइट जल उठा और राकेश पर सीमा दोनों प्रीति और ओम के पास आकर कुंदन को कांग्रेचुलेट किया। राकेश ने कहा, अरे आज का बेस्ट कपल तो तुम दोनों हो। मैं आज बहुत खुश हूँ क्योंकि ओम ने आज सबके सामने अपने मन की बात कहा। सीमा ने कहा, हाँ, प्रीति भी कब से इस दिन का इंतजार कर रही थी कि कब ओम उसे सबके सामने प्रपोज करेंगे। ओम ने कहा, सच में? फिर तुम्हारे दोस्त ने मुझे कभी कुछ क्यों नहीं कहा? प्रीति ने कहा, ऐसे मत कहो, अगर मैं पहले से ही इशारा ना करती तो तो तुम आज भी मुझे सबके सामने प्रपोज नहीं कर पाते।
राकेश ने पूछा, लेकिन ओम, तू आज बीच में गायब कहाँ हो गया था? ओम ने कहा, हाँ, मैं थोड़ा बाहर रिंग खरीदने गया था। ओम ने कहा, मैं तो कब से आ गया था, लेकिन मैं ये देखना चाहता था कि प्रीति मुझे ढूंढ रही है या नहीं। प्रीति ने कहा, अच्छा, फिर तुम मुझे छुप छुप कर देख रहे थे ना, लेकिन मैं तुम्हें ढूंढ नहीं रही थी। ओम ने कहा, ओ मैडम, और कितना झूठ बोलोगे, मैंने साफ साफ देखा है तुम कैसे मुंह लटका कर बैठी थी मुझे नाम पाकर। प्रीति ने कहा, ठीक है, मैं घर चलती हूँ, सीमा चल घर चलते हैं। ओम ने कहा, कुछ हेल्प कर सकता हूँ क्या? प्रीति ने कहा, नहीं नहीं, कोई ज़रूरत नहीं है, और तो और हम दोनों हैं, और तुम्हारे बाइक में हम दोनों नहीं जा सकते। ओम ने कहा, और अगर ड्राइवर दो होंगे तो? प्रीति ने पूछा, तुम्हारा मतलब क्या है? ओम ने कहा, अरे राकेश है ना, वह सीमा को छोड़ देगा उसके घर, क्यों राकेश, मैंने सही कहा ना? राकेश ने कहा, ठीक है ठीक है, मैं सीमा को उसके घर छोड़ दूंगा, तुम दोनों आराम से जाओ। सीमा ने कहा, अरे कोई बात नहीं, मैं ऑटो में चली जाऊंगी, तुम लोग चिंता मत करो। राकेश ने कहा, क्यों, मेरे साथ जाने में तुम्हें कोई प्रॉब्लम है क्या? सीमा ने कहा, लेकिन। प्रीति ने सीमा के कुछ बोलने से पहले कहा, सीमा, लेकिन वेकिन कुछ नहीं है, तू राकेश के साथ जा रही है। वैसे भी अगर हम दोनों ऑटो में जाते तो तुझे मेरे घर के पास से अकेले जाती ना, प्लीज़ ना मत केह, मान जा। सीमा ने कहा, ठीक है, चलो चलते हैं। इसके बाद चारों बाइक में बैठकर अपने घर के लिए निकल गए। प्रीति ने ओम को कहा, मुझे माँ से मिलने जाना है कल। ओम ने कहा, ठीक है, मैं तुम्हें कल कॉलेज में पढ़ाई कंप्लीट होने के बाद घर ले जाऊंगा, लेकिन तुम भी घर पर थोड़ा बता देना क्योंकि घर पहुंचते तुम्हें थोड़ा लेट हो जाएगी। प्रीति ने कहा, हाँ, मैं घर पर कह दूंगा कि मैं सीमा के घर जा रही हूँ, तो लेट होने के बाद कोई मेरे लिए चिंता नहीं करेंगे। ओम ने कहा, झूठ क्यों बोलोगे, तुम सोच भी तो बता सकते हो ना। प्रीति ने पूछा, अच्छा, तो तुम ही बताओ मैं घर पर क्या बोलूं? ओम ने कहा, इन दोनों के रिश्ते के बारे में बताओगे और सबसे परमिशन लोगे। प्रीति ने कहा, नहीं ओम, तुम जितना सोच रहे हो इतना आसान नहीं है, तुम हमारे पढ़ाई कंप्लीट होने के बाद अपनी माँ के साथ मेरे लिए रिश्ता लेकर आओगे और तभी मैं भी घर के लोगों को सब सच बता दूंगी। ओम ने कहा, प्रीति, अगर तुम्हारे परिवार वाले हमारे रिश्ते को सहमति नहीं दिया तो? प्रीति ने कहा, हमारे घर पर हमारे रिश्ते को क्यों नहीं मानेंगे? शायद तुम्हें एक बात नहीं जानते हो, मैं जिसे प्यार करती हूँ और अपना बनाना चाहती हूँ वह देखने में बहुत हैंडसम है और वह मुझे बहुत प्यार भी करते हैं, और इससे ज़्यादा एक माँ बाप को अपनी बेटी के लिए क्या चाहे।
ओम ने कहा, सच में क्या? तुमने तो मुझे ये बात नहीं बताया था। प्रीति ने कहा, क्योंकि तुमने मुझे कभी पूछा ही नहीं था, इसीलिए। इतना कहकर दोनों हंसने लगे, ऐसे ही जैसे दोनों प्यार के पक्षी खुले आसमान में उड़ रहे थे। जैसे किसी का डर नहीं था, जैसे वह दोनों इस दिन को कितने दिनों से इंतजार कर रहे थे। दोनों गुम हो गए थे दोनों के बीच में। लेकिन दूसरी तरफ सीमा नॉन स्टॉप बोली जा रही थी, लेकिन राकेश बिल्कुल चुपचाप था। लास्ट में गुस्सा होते हुए राकेश ने कहा, क्या तुम थोड़ा चुप नहीं रह सकते? कितने देर से तुम इतना बकबक कर रहे हो, तुम्हें बोर नहीं लग रहा है बकबक कर? सीमा ने कहा, नहीं बोर क्यों लगेगी, इसके उलट अगर मैं चुप रहूंगी तो मुझे अच्छा नहीं लगेगी। अगर तुम्हारा मन हो रहा है तो सुनो, नहीं तो चुपचाप अपना कान बंद कर दो। राकेश ने झुंझलाते हुए कहा, अगर मैं कान बंद करूंगी तो तो तुम तुम्हारे घर पर नहीं हॉस्पिटल में दिखाई मिलोगे, समझे? चुपचाप आकर बैठा, नहीं तो यहीं पर उतर दूंगा और तुम्हें छोड़कर अकेला चला जाऊंगा। सीमा ने कहा, मुझे पता है तुम ऐसा नहीं करोगे, फिर भी मैं चुप बैठती हूँ। लेकिन क्या होगा? थोड़ी देर के बाद सीमा के फिर से बकबक करना शुरू हो गई थी। फिर थोड़ी देर के बाद राकेश उसे लेकर उसके घर में छोड़ दिया और अपने घर की ओर निकल गया। फिर वह मन में सोचा, अब इंसान थोड़ा शांति में जाएगा, कितना बोलती है वह लड़की। उधर ओम प्रीति को लेकर उसके घर से थोड़ी दूर पहुंच गया। प्रीति वहीं उतर गई और ओम ने उसे अपने ओर खींच लिया। प्रीति की धड़कन बढ़ने लगी। ओम ने धीरे से अपने होठों से उसके होठों को चिपका लिया और उसे किस करने लगा। फिर ओम ने उसे थोड़ी देर तक किस करने के बाद उसे छोड़ दिया, क्योंकि कोई भी उनको देख सकता था और प्रीति के लिए प्रॉब्लम हो सकती थी। फिर प्रीति ने शर्माते हुए ओम को बाय बोलकर वहां से चली गई। ओम ने प्रीति को उसके घर पहुंचने तक देखता रहा, फिर वहां से चला गया। फिर वह जाकर राकेश के लिए इंतजार कर रहा था। राकेश के आने के बाद दोनों अपने अपने घर के लिए निकल गए। प्रीति जैसे घर पहुंची तभी उसने देखा, क्या होगा आगे, क्या प्रीति और ओम एक हो पाएंगे या कोई उन दोनों के बीच में गलतफहमी पैदा करेगा? ये सब प्रश्नों के आंसर जानने के लिए ये स्टोरी पढ़ते रहिए, आगे क्या क्या मोड़ आता है जानते रहिए, सिर्फ अपने पॉकेट एफएम पर। हेलो फ्रेंड्स, आप लोगों को आज का चैप्टर कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना। आप लोगों को अगर चैप्टर अच्छा लगा तो प्लीज़ रिव्यू देना मत बोलना और कमेंट लाइक ज़रूर करना।
राकेश ने झुंझलाते हुए कहा, अगर मैं कान बंद करूंगी तो तो तुम तुम्हारे घर पर नहीं हॉस्पिटल में दिखाई मिलोगे समझे। चुपचाप आकर बैठा नहीं तो यहीं पर उतर दूंगा और तुम्हें छोड़कर अकेला चला जाऊंगा। सीमा ने कहा, मुझे पता है तुम ऐसा नहीं करोगे, फिर भी मैं चुप बैठती हूँ। लेकिन क्या होगा? थोड़ी देर के बाद सीमा के फिर से बकबक करना शुरू हो गई थी। फिर थोड़ी देर के बाद राकेश उसे लेकर उसके घर में छोड़ दिया और अपने घर की ओर निकल गया। फिर वह मन में सोचा, अब इंसान थोड़ा शांति में जाएगा, कितना बोलती है वह लड़की। उधर ओम प्रीति को लेकर उसके घर से थोड़ी दूर पहुंच गया। प्रीति वहीं उतर गई और ओम ने उसे अपने ओर खींच लिया। प्रीति की धड़कन बढ़ने लगी। ओम ने धीरे से अपने होठों से उसके होठों को चिपका लिया और उसे किस करने लगा। फिर ओम ने उसे थोड़ी देर तक किस करने के बाद उसे छोड़ दिया, क्योंकि कोई भी उनको देख सकता था और प्रीति के लिए प्रॉब्लम हो सकती थी। फिर प्रीति ने शर्माते हुए ओम को बाय बोलकर वहां से चली गई। ओम ने प्रीति को उसके घर पहुंचने तक देखता रहा, फिर वहां से चला गया। फिर वह जाकर राकेश के लिए इंतजार कर रहा था। राकेश के आने के बाद दोनों अपने अपने घर के लिए निकल गए। प्रीति जैसे घर पहुंची तभी उसने देखा, अब आगे घर पर सब बैठे हैं, तरुण और वरुण कुछ बात कर रहे हैं पायल के पिता के बारे में। जैसे प्रीति वहां पर पहुंची वह दोनों चुप हो गए। प्रीति अपने कमरे में चली गई। तभी रितिका उसके रूम में आई और कहा कि दीदी, मैं आज खेल में जीत गई, मैंने आज दूसरे कॉलेजों के स्टूडेंट को हरा दिया। प्रीति यह सुनकर खुश हो गई और उसे गले लगा लिया और कहा, कांग्रेस मेरी बच्ची, लेकिन तू रितेश को प्रपोज किया या नहीं? रितिका ने दुखी होते हुए कहा, दीदी तुम जानते हो ना वह कैसा लड़का है, हर टाइम चुप चुप रहता है। मैं अगर उसे प्रपोज करूंगी तो वह अगर मना कर दिया तो, इसीलिए मैंने सोचा है जब तक मुझे पता नहीं चलता कि उसके दिल में भी मेरे लिए कुछ है तब तक मैं उसे प्रपोज नहीं करूंगी। पहले मैं उसके नज़दीक जाऊंगी और उसे जानने की कोशिश करूंगी। मैं तो चाहती हूं कि वह मुझे प्रपोज करें, लेकिन अगर ऐसा टाइम आया तो मैं ही उसे प्रपोज कर दूंगी। लेकिन दीदी तुम्हारे चेहरा देखकर तो मुझे लग रहा है आज आपको बहुत खुशी मिली है। बताओ ना जीजू ने क्या किया? प्रीति ने शर्माते हुए कहा, ओम ने आज मुझे कॉलेज के स्टेज पर सब बच्चों के सामने प्रपोज किया। जिस दिन को मैं सपने में देखती थी आज मेरा सपना पूरा हो गया। आज मैं बहुत खुश हूँ उनके जैसे लव पाकर। रितिका भी प्रीति के खुशी देखकर बहुत खुश हुई, लेकिन उन दोनों को थोड़ा दुख लग रहा था कि उसके भाई और पायल के बीच में प्रॉब्लम चल रहा है। दोनों ने प्रॉमिस किया था कि उन दोनों को जो बन पड़ेगा वह दोनों प्रयास और पायल के लिए हेल्प करेंगे।
फिर प्रीति ने बाथरूम में जाकर फ्रेश हुआ और दोनों नीचे चले गए। नीचे जाकर देखा तो प्रकाश और प्रयास दोनों डाइनिंग टेबल में बैठे हैं। प्रयास का मूड उखड़ा उखड़ा लग रहा था। तरुण और वरुण डाइनिंग टेबल के चेयर पर बैठकर अपने काम के बारे में डिस्कस कर रहे थे। दादाजी अपने कमरे में रहते थे और वहीं पर खाना खाते थे। बस जल्दी खाना खाकर सो जाते थे, अब तक बहुत सो गए थे। रूपा और जूही दोनों सबके लिए खाना सब करने में लगे थे। इन दोनों को भी अच्छा नहीं लग रहा था प्रयास का चेहरा मुरझाया हुआ देखकर। लेकिन वह दोनों चाहकर भी कुछ नहीं कर सकते थे, क्योंकि उन दोनों ने अपने भाई को ऐसे ही हेल्प के गवाया था। अब अपने बेटे को खोना नहीं चाहते थे दोनों, इसलिए वह दोनों भी प्रयास को पायल को भूलने के लिए कह रहे थे। सब बच्चों को यह अच्छा नहीं लग रहा था, क्योंकि वो लोग सब सबसे अनजान थे। इसलिए सबको लग रहा था बोलो प्यार को अहमियत नहीं दे रहे हैं। प्रीति और रितिका ने भी तय कर लिया था कि वह दोनों अपने घर में कभी नहीं बताएंगे कि बोधन किसी को प्यार करते हैं, जब सही टाइम आएगा तभी बताएंगे। नहीं तो कहीं उन दोनों को भी अगर दूर रहने के लिए कहा गया तो वो क्या करेंगे। सब ने खाना खाकर अपने अपने रूम में चले गए। जूही और वरुण अपने बेड पर लेटे थे। जूही अपना सिर वरुण के सीने पर रखा था। वरुण उसके सिर को सहला रहा था। जूही ने कहा, मुझे लग रहा है सब बच्चे हमें गलत समझ रहे हैं, उन लोगों को लग रहा है हम लोग उन लोगों के प्यार को समझ नहीं पा रहे हैं और उन लोगों को मजबूर कर रहे हैं प्यार से दूर रहने के लिए। ये सब ठीक नहीं है, आप लोग क्यों नहीं बता देते बच्चों को सब सच सच, नहीं तो कहीं बच्चे हमसे दूर ना हो जाए। मैंने आज प्रीति और रितिका की आंखों में दुख देखा था। वरुण ने जूही को अपने ऊपर लेटा लिया और कहा, मैं भी जानता हूँ, लेकिन सही टाइम नहीं आए हैं सच को बताने के लिए। मैं जानता हूँ प्रयास हमारे खानदान का खून है, वह कभी भी पायल को अपने से दूर नहीं जाने देगा और हम भी उसे ताकतवर बना रहे, स्ट्रांग बना रहे हैं। सही टाइम आने पर सब कुछ ठीक हो जाएगा, तुम चिंता मत करो, मेरे ऊपर ध्यान दो। फिर उसने जूही के होठों के ऊपर अपने होठों को चिपका लिया और दोनों एक दूसरे के होठों के रस पीने लगे। फिर दोनों एक दूसरे के कपड़े अलग करने लगे और दोनों एक दूसरे के प्यार में खो गए। दूसरी तरफ पायल सो नहीं पा रही थी और रोए जा रही थी, तभी अनीता उसके रूम में आई। अनीता पायल के आंख लाल होते हुए देखकर कहा, बेबी मैडम आपका तबीयत ठीक नहीं है क्या? क्या मैं डॉक्टर को बुलाऊं? पायल ने कहा, नहीं आंटी मैं ठीक हूँ, लेकिन मैंने तो आपको नहीं बुलाया है, फिर आप यहाँ क्यों आए हो? अनीता ने कहा, नहीं नहीं बेबी माँ, आपने मुझे नहीं बुलाया था, मुझे बड़े साहब ने ये भेजा है। उनको एक पुराना फाइल चाहिए था जो फाइल यहाँ के अलमीरा में है, वही फाइल मैं लेने आई हूँ, इसलिए आप मेरी चिंता मत करें।
पायल है कहाँ? ठीक है, आप फाइल ले लो। अनीता जब अलमीरा खुला तो सब फाइल एक साथ नीचे गिर गया। उसमें से एक फाइल से बहुत सारे पुराने फोटो बाहर गिर गए। पायल ने वह सब फोटो को हाथों में उठा लिया देखने के लिए, लेकिन अनीता वह सब फोटो को लेकर फाइल में रखने के लिए जल्दी कर रही थी और पायल के हाथों से फोटो सब लेकर फाइल में रखने लगा। तभी पायल ने कहा, आंटी, वह फोटो सब किसका है, मुझे दिखाओ। आप मुझसे ये फोटो छुपा क्यों रहे हो? क्या इसमें कोई अच्छी सी भी बात है जो मैं नहीं जानती? आप मुझे सच सच बताओ क्या बात है। अनीता डर गई थी और कहने लगी, बेबी माँ, मुझे माफ़ करो, मैं आपको ये सब फोटो नहीं दिखा सकती। पायल ने पूछा, लेकिन क्यों? अनीता ने डरते हुए कहा, क्योंकि अगर बड़े सांप को पता चला तो वह मुझे जान से मार देंगे, इसलिए आप मुझे यहाँ से जाने दो। पायल ने कहा, अगर उनको पता चलेगा तभी तो वह तुम्हें मारेंगे ना, उनका पता नहीं चलेगा कि मैं नहीं फोटो देखा है, क्योंकि हम दोनों में से उनको कोई नहीं बताएगा। अनीता ने कहा, लेकिन बड़े साहब जाने से पहले कह कर गए हैं, फाइल को जल्दी ढूंढकर उनके ऑफिस में पहुंचा दिया जाए। प्लीज बेबी माँ, मुझे जाने दो यहाँ से। पायल ने कहा, वाह, पापा घर पर नहीं है, ये तो सबसे अच्छी बात है, तो फिर इतना डर क्यों रहे हो आप? पापा इतना जल्दी घर वापस नहीं आएंगे, तुम चिंता मत करो। इतना मजबूर करने के बाद अनीता ने सब फोटो पायल के हाथों में दे दिया। पायल ने वह फोटो देखते हुए कहा, ये दोनों कौन हैं? मैंने कभी भी ये दोनों को हमारे फैमिली एल्बम में नहीं देखा है। इतनी सुंदर लड़की बिल्कुल राजकुमारी के जैसे दिखती है। इतने लंबे बाल, इतने गोरे लड़की के फोटो हमारे घर पर क्या कर रही है? और ये लड़की के साथ ये लड़का कौन है? अनीता ने कहा, बेबी माँ, मैंने आपकी बात मानकर आपको सब फोटो दे दिया, लेकिन ये दोनों कौन है मुझे नहीं पता। प्लीज़ मुझे मत पूछो। पायल ने कहा, तुम अच्छे से सब जानते हो, क्योंकि तुमने मुझे कितनी बार कहा है कि तुम इस घर में पापा की शादी से पहले हो। मुझे सच सच बताओ बात क्या है, नहीं तो मैं पापा को बता दूंगा कि आपने मुझे ये सब फोटो दिखाया है। अनीता ने मन में सोचा, अगर वह पायल को कुछ ना बताए तो पायल जैसी लड़की है, वह ये बात जाकर उसके पापा को बता देगा। इसीलिए अनीता ने कहा, रुको बेबी माँ, मैं पहले दरवाज़ा बंद कर देती हूँ, अगर बड़ी माँ ने सुन लिया तो गड़बड़ हो जाएगी। फिर अनीता ने दरवाज़ा अंदर से बंद कर दिया और पायल के पास आकर बैठ गई। फिर कहा, बेबी माँ, आपको मेरी कसम, आपको मैंने ये सब बताया है, जैसे बड़े माँ और बड़े साहब को पता नहीं चलना चाहिए। पायल ने कहा, अनीता आंटी, मैं आपसे प्रॉमिस करती हूँ, मैं किसी को नहीं बोलूँगी, अब तो बताओ।
अनीता ने कहना शुरू किया, ये फोटो जो दोनों देख रहे हैं, उसमें जो लड़की है वह और कोई नहीं तुम्हारी बुआ है, और जो लड़कियों के साथ खड़ा है उनके साथ तुम्हारी बुआ का शादी फिक्स हुई थी। पायल ने कहा, लेकिन मैंने इन दोनों को तो मैं जन्म होने के बाद कभी नहीं देखा है, ये देना अब कहाँ है? अनीता ने कहा, बेबी माँ, तुम तभी बहुत छोटी सी थी, इसलिए तुम्हें उन लोगों के याद कैसे रहती। अब ये दोनों इस दुनिया में नहीं है, ये दोनों मर चुके हैं। पायल ये सुनकर अवाक हो गई और अनीता से पूछा, लेकिन कैसे ये दोनों मरे, इतनी कम उम्र में और दोनों एक साथ? अनीता ने कहा, इस प्रश्न का सही उत्तर अभी भी अस्पष्ट है, लेकिन मुझे इतना पता है कि तुम्हारे बुआ ने गले में रस्सी लगाकर आत्महत्या कर ली थी और इस लड़के को तुम्हारे पापा ने खुद अपने हाथों से गोली करके मार दिया था। पायल की सुनकर सुन हो गई थी, उसके पापा ने किसी का मदद भी किया था, वह भी अपने बहन के प्यार को। ऐसा क्या हुआ था जो बुआ को आत्महत्या करने पड़ी और उस लड़के को अपना जान गंवाना पड़ा? पायल कुछ समझ नहीं पा रही थी किसक पापा इतने खूंखार भी हो सकते हैं जो किसी की जान लेने में भी पीछे नहीं हट सकते हैं। पहले खुद को संभाला और पूछा, लेकिन क्यों? पापा ने उस लड़की को गोली क्यों मारा? बुआ ने आत्महत्या क्यों किया? वह ना चाहते हुए भी अपने मन की बात अनीता को पूछ लिया। बीएसएफ क्वेश्चन जानना चाहती थी कि पहले क्या हुआ था। अनीता ने कहा, बेबी माँ, अगर कभी और टाइम मिला तो मैं सब कुछ बता दूंगी, लेकिन अभी मैं कुछ नहीं कह सकती। लेकिन पायल कहाँ मानने वाली थी, उसने जिद करने लगी और पायल ने कहा, ठीक है आंटी, लेकिन मुझे ये सब जानना है। अगर आपके पास अभी टाइम नहीं है तो जब आपके पास टाइम हो गया मुझे सब कुछ सच बताओगे। मेरे बुआ और उनके प्रेमी कैसे मरे और क्यों मरे? अनीता ने पायल को समझाते हुए कहा, बेबी माँ, वो दोनों तो इस दुनिया में नहीं है और बड़े साहब और बड़े माँ नहीं चाहते हैं कि आप ये सब के बारे में जानें, इसलिए सबसे अच्छा होगा कि आप ऐसा प्रिटेंड करो कि आप कुछ नहीं जानते हो। पायल कहाँ छोड़ने वाली थी, वह एक जींदखोर लड़की थी, उसको ये सब के बारे में जानना ही था, मतलब जानना ही था कैसे भी करके। पायल ने कहा, आंटी, मुझे ये सब के बारे में पता चलना मेरे लिए बहुत ज़रूरी है, इसलिए मुझे जैसे भी हो सब कुछ सुनना है और यह सब मुझे आप ही बताएंगे। अनीता उसके जींद के सामने हार गई और कहा, ठीक है बेबी माँ, मैं आपको सब कुछ सच सच बताऊंगी, लेकिन जब कोई नहीं होगा घर पर तब तो आपको इंतजार करना होगा। तभी कल के पापा जो बाहर गए थे शायद घर वापस आ गए थे और वह अनीता को फाइल मांग रहे थे। अनीता ने जल्दी जल्दी जाकर फाइल उनके हाथ में बढ़ा दिया। पायल अपने बेड पर बैठी थी, तभी उसके मां कर कहा, पायल, तुम्हारे पापा और मैं थोड़ी देर के लिए बाहर जा रहे हैं, अगर कुछ जरूरी हो तो फोन करके बता देना।
पायल ने कहा, ठीक है। पायल ने सोचा इतनी रात को ये दोनों कहाँ जा रहे हैं, फिर भी उसने उन दोनों को कुछ नहीं पूछा। लेकिन उसको थोड़ा गड़बड़ लग रहा था क्योंकि वह दोनों व्हाइट कलर के कपड़े पहनकर जा रहे थे। बचपन से वह अपने माँ बाप को इतनी रात को पार्टी में बिजनेस मीटिंग में जाते हुए देखा था। रोशनी सोच लिया कि वह दोनों को ही बिजनेस पार्टी नहीं है, कोई मीटिंग में जा रहे होंगे। लेकिन पहले जब वह दोनों इतनी रात को बाहर जाते थे पायल दुखी होती थी, लेकिन आज बहुत खुश था क्योंकि वह दोनों जाएंगे तो वह अनीता से अपनी बुआ की कहानी सुन सकती है। पायल उन दोनों के जाने का इंतजार कर रही थी। जब वह दोनों बाहर चले गए तभी पायल ने अनीता को फोन करके ऊपर बुलाया। अनीता आकर बैठ गई, लेकिन बताने के लिए वह बहुत डर रही थी। पायल अनीता को देखकर भाप लिया था कि वह डर रही है, इसलिए उसने कहा, अनीता आंटी मत डरो, मैं आपके नाम कहीं पर भी नहीं लूंगी और किसी को कुछ नहीं कहूंगी। अब जल्दी मुझे सब सच सच बताओ। अनीता ने कहना शुरू किया। प्रताप छोट राय जी के इकलौती छोटी बहन थी सुलग्ना, जो बचपन से प्यार और दुलार से बड़ी हुई थी। बचपन से उनकी माँ नहीं थे, इसलिए बड़े साहब सुलग्ना को माँ का प्यार देने के लिए बहुत प्रयास करते थे। इसीलिए उन्होंने जल्दी शादी भी कर लिया था। सुलग्ना दिखने में जितनी सुंदर थी, उतनी ही उसके व्यवहार ही सुंदर थी। सर्वगुण संपन्ना सुलग्ना को कोई भी देखे तो उसको मना नहीं कर पाता था। हर समय बड़े साहब उनके सुरक्षा कवच बनकर रक्षा करते थे। बड़े साहब खुद उनको कॉलेज लेकर जाते थे और वहां से घर वापस लेकर आते थे। इसीलिए सुलग्ना को बहुत लड़की प्यार करते थे, लेकिन बोलने के लिए डरते थे। लेकिन एक दिन बड़े साहब घर पर नहीं थे। सुलग्ना ने उस दिन अकेले कार की चाबी लेकर खुद गाड़ी चलाकर कॉलेज में चले गए। रास्ते में गाड़ी के ब्रेक फेल हो गया और गाड़ी जाकर एक पेड़ में टकरा गई और वह वहीं पर बेहोश हो गए। जिस लड़की को अपने फोटो में देखा वह लड़का का नाम है रुद्र। रुद्र अपने बाइक में जा रहा था जब उसने देखा गाड़ी का एक्सीडेंट हो गया है और कोई प्रॉब्लम में है, तो उसने सुलग्ना को लेकर हॉस्पिटल पहुंचाया। कुछ दिन के बाद दोनों का फ्रेंडशिप हो गया। फिर सुलग्ना ठीक होकर घर वापस आ गए। लेकिन दोनों का फ्रेंडशिप से ज़्यादा दोनों एक दूसरे को प्यार करने लगे थे। दोनों एक दूसरे को एक पल भी बिना मिले रह नहीं पाते थे। कुछ दिन दोनों का चोरी छुपे प्यार चलता रहा। लेकिन एक दिन बड़े साहेब को पता चल गया कि उनके प्यारी सी बहन किससे प्यार करती है, तो उनको बहुत गुस्सा आया। बड़े साहब ने सुलग्ना को बुलाकर बहुत गाली दिया, लेकिन सुलग्ना उनकी बात मानने के लिए राजी नहीं थी। सुलग्ना की एक ही जींद थी, रुद्र के अलावा सुलग्ना का कोई अस्तित्व नहीं है, इसीलिए वह शादी करेंगे तो उससे ही करेंगे। बड़े साहब ने रोकठोक मना कर दिया, इसीलिए सुलग्ना ने खाना पीना बंद कर दिया।
उसकी वजह से उनका तबीयत खराब हो गया और वह हॉस्पिटल में एडमिट हो गए। दो दिन उनको ग्लूकोज चढ़ता रहा, फिर वह ठीक होकर कुछ दिन के बाद घर वापस आ गए। बड़े साहब अपनी बहन से अपनी जान से ज़्यादा प्यार करते थे, इसीलिए वो अपनी बहन की खुशी के लिए मान गए। सब कुछ ठीक ठाक चल रहा था, लेकिन सुलग्ना को उस कॉलेज का और एक लड़का एक तरफा प्यार करता था। वह लड़का सुलग्ना और रुद्र के रिश्ते को तोड़ना चाहता था। रुद्र और सुलग्ना के फोटो रुद्र के मोबाइल से सुलगन की प्राइवेट फोटो सब किसने वायरल किया किसी को पता नहीं चला, शायद भगवान को पता है। सुलग्ना ने इस अपवाद को सह नहीं पाए और गले में रस्सी लगाकर आत्महत्या कर लिया और अपने प्यारी सी बहन को खोकर बड़े साहब ने गुस्से में रुद्र को गोली मार दिया और उस लड़के के परिवार को इतना परेशान किया कि वो सब उस शहर को छोड़कर चले गए। लेकिन मैं जितना रुद्र को जानता हूँ, वह कभी भी यह गलत काम नहीं कर सकता था। और किसी के प्लानिंग के वजह से दो प्यार करने वाले पंछी इस दुनिया से चले गए। पायल ये सब सुनकर उसकी आंखों में आंसू आ गए। अनीता ने कहा, बेबी माँ, मैं अब जा रही हूँ, लेकिन आप किसी को भी मत कहना कि मैंने ये सब आपको बताया है। पायल ने कहा, आंटी आप मेरे ऊपर आप विश्वास रखो, मैं किसी को आपके बारे में कुछ नहीं कहूँगी, लेकिन आपके बता सकते हो जो लड़का बुआ जी को एक तरफा प्यार करता था, उस लड़का का नाम क्या है? अनीता ने कहा, हाँ बेबी माँ, मुझे उसका नाम पता है, उसका नाम था मोहन पटनायक। पायल ने कहा, ठीक है दीदी, मेरे और एक प्रश्न का उत्तर दे दो, फिर मैं आपको डिस्टर्ब नहीं करूंगी। अनीता ने कहा, आपका क्या प्रश्न है पूछो। पायल ने पूछा, वह दोनों कौन से कॉलेज में पढ़ रहे थे और कौन से साल के स्टूडेंट थे? अनीता ने पायल को सब कुछ बता दिया और वहां से चली गई। पायल ने सोच लिया था सुबह उठकर वह पहले ये सब प्रयास को बताएगी, क्योंकि उसको लग रहा था ये सब में प्रयास की फैमिली का कोई कनेक्शन है, जो प्रयास का जानना बहुत जरूरी है। फिर वह प्रयास के बारे में सोचते सोचते सो गई। दूसरे दिन प्रीति और रितिका रेडी होकर अपने अपने कॉलेज चले गए। प्रयास घर पर था क्योंकि तुमने उसे कॉलेज जाने के लिए मना किया था कुछ दिन। प्रकाश अपना स्कूल चला गया था। वरुण और तरुण अपने अपने काम के लिए निकल गए थे और जूही और रूपा घर के कामों में बिजी हो गए थे। प्रीति कॉलेज गया और अपने क्लास करने लगे क्योंकि उसे कॉलेज खत्म होने के बाद ओम के साथ उसके माँ से मिलने जाना था। प्रीति ने जूही को कहा था कि वह सीमा के घर जाएगी उसे मिलने के लिए और उसे घर आने में थोड़ा लेट हो जाएगी। जूही ने भी कुछ नहीं कहा, उसको परमिशन दे दिया। रितिका भी कॉलेज में पहुंच गई। रितेश क्लासरूम में बैठा था और अपने काम में ईयरफोन लगाकर गाना सुन रहा था। तभी उसके पास कॉलेज की एक लड़की गायत्री उसके सामने खड़ा हो गया।
और उसके कहा, रितेश I love you. मैं तुम्हें जिस दिन कॉलेज में पहली बार देखी थी, उसी दिन मैं तुम्हें प्यार करने लगी थी। गायत्री को लग रहा था रितेश उसकी बात सुन रहा है, लेकिन रितेश साउंड और बड़ा दिया था। तभी रितिका वहां एक बड़ा बॉक्स पकड़कर आ रही थी। रितिका ने देखा कि रितेश और गायत्री बात कर रहे हैं, इसीलिए उसने उन दोनों को साइड देने के लिए कहा, तुम दोनों मुझे थोड़ा जाने के लिए रास्ता दे दो, क्योंकि मुझे इस पेटी को लेकर रूम में जाना है। रितेश ने फटाक से रितिका के हाथों से वह बड़ा बक्स को ले लिया और गायत्री को देखकर कहा, सॉरी गायत्री, तुम शायद मुझे कुछ कह रहे थी, लेकिन मैं गाना सुन रहा था, इसलिए तुम्हारी कोई भी बात मैं नहीं सुना है। गायत्री यह सुनकर दुखी मन से वहां से चली गई। गायत्री के वहां से जाने के बाद रितिका ने रितेश को thank you कहा। रितेश ने हाथों में बॉक्स को पकड़कर कहा, तुम मेरे पीछे पीछे आ जाओ। रितिका ने भी रितेश के बात मानकर उसके पीछे पीछे जाने लगी। तभी रितेश ने बॉक्स का नीचे रखा और अपने पॉकेट से एक चॉकलेट निकाल कर रितिका को खाने के लिए दे दिया। कृतिका रितेश से चॉकलेट पाकर बहुत खुश हो गई थी। रितेश ने वह बॉक्स को वहां पर रख कर कहा, रितिका, मैं इस बॉक्स को यहाँ पर रख रहा हूँ। रितिका ने कुछ देर सोचा, फिर रितेश से कहा, रितेश, मैं तुम्हारे साथ क्या काम कर सकती हूँ? रितेश ने कहा, कौन सा काम रितिका? रितिका ने कहा, रितेश, बात यह है कि हम दोनों मॉनिटर हैं। अगर मैं तुम्हारे साथ काम करूंगी तो थोड़ा ज़्यादा सीख लूंगी सब कुछ। रितेश ने कुछ नहीं कहा, बस रितिका को देखने लगा। रितिका और कुछ न कहकर वह रूम में चला गया और बॉक्स में जो जो सामान था उसे निकाल कर रखने लगा। थोड़ी देर के बाद क्लास खत्म करके बाहर आई तो तभी उसका फोन बजा। ऋतिक ने देखा तो पायल उसे कॉल कर रही थी। रितिका ने लेट ना करते हुए उठाया और कहा, हेलो। दूसरी ओर से पायल ने कहा। पायल ने रितिका को कहा, हेलो रितिका, कैसी हो? रितिका ने कहा, हाँ मैं ठीक हूँ, आप कैसे हो? क्या भाई से बात करना चाहते हैं? पायल ने कहा, मैं ठीक हूँ, हाँ मैं तुम्हारे भाई से बात करना चाहती थी, मुझे उससे बात करना बहुत ज़रूरी है। रितिका ने कहा, ठीक है, मैं अभी कॉलेज से घर जा रही हूँ और थोड़ी देर के बाद मेरी माँ और मेरी बड़ी माँ दोनों शॉपिंग करने में जाने वाले थे, तभी मैं आपसे भाई के साथ बात कराती हूँ। मैं पहुँचकर आपको कॉल करती हूँ, बाय। पायल ने भी हाँ कहा और फ़ोन कट कर दिया। रितिका जाकर घर पहुँच गए। प्रीति भी आज ओम के साथ उसके घर गई थी और वहाँ पर वह उनके माँ के साथ दूसरे बातें किया।
दोनों मिलकर बहुत टाइम बात किया और उन्होंने अपने हाथों से प्रीति को खाना बनाकर खिलाया। फिर ओम ने प्रीति को अपने कमरे में ले गया और उसे दीवार से सटा दिया, फिर दरवाज़ा बंद कर दिया। ओम ने प्रीति को कहा, जान, मैं तुम्हें थोड़ी देर प्यार करना चाहता हूँ, तुम डरो मत, मैं मेरे लिमिट क्रॉस नहीं करूँगा। मैं बस तुम्हें चूमना चाहता हूँ, इससे आगे हम शादी के बाद करेंगे। मैं वह हसीन पल के पहले एहसास तुम्हारे साथ हमारी शादी की पहली रात को करना चाहता हूँ। मैं अभी वह सब करके हमारा पहले टाइम ऐसे बर्बाद नहीं करूँगा। प्रीति ओम बात सुनकर शर्मा गई और उसे आज फिर से ओम से प्यार हो गई थी। प्रीति को लगता था, सब लड़के लड़कियों की शरीर को पहले प्यार करते हैं। लेकिन ओम प्रीति को समझता था और उससे पहले वह प्रीति को प्यार करता था, ना कि उसके शरीर को। इसीलिए प्रीति ने हाँ में सिर हिला दिया, क्योंकि वह हमको अपना पति मान चुकी थी। ओम ने प्रीति को दीवार से सटाकर उसे कमर से पकड़ लिया और एक हाथ उसके चेहरे पर रखकर उसके होठों पर चूमने लगा। प्रीति अपने आंख बंद करके रखी थी और उनके प्यार के एहसास को जी रही थी। हम करीबन दस मिनट तक प्रीति के होठों को चूमता रहा और उसके होठों के रस के रस को पीता रहा। अब प्रीति को सांस लेने में तकलीफ हो रही थी और वो जोर जोर से सांस लेने में ट्राई कर रही थी। ओम ये देखकर प्रीति के होठों से दूर हुआ, लेकिन वह दूर होना नहीं चाहता था और कुछ देर उसके होठों को चूमना चाहता था। फिर वह अपने होठों को रित के गले पर रखकर चूमने लगा। वह प्रीति को अपने बाहों में उठाया और अपने बेड पर सुला दिया। फिर वह प्रीति के ऊपर आ गया और उसके माथे पर किस किया और फिर वह उसके दोनों आंखों को चूम लिया। फिर वह उसके गले को चूमने लगा और उसके कॉलरबोन में जोर से काट लिया। प्रीति के मुंह से आहें निकले तो ओम ने अपना चेहरा उठाकर प्रीति को देखने लगा। प्रीति के होंठ सूज गए थे और पूरा लाल दिख रही थी। ओम उसको चुनने के लिए मन हो रहा था। उसने अपने आप को कंट्रोल किया और प्रीति के साइड में लेट गया। ओम ने कहा, हम दोनों दोनों की फैमिली से बात करके पढ़ाई कंप्लीट होते ही शादी कर लेंगे, क्योंकि मुझे तुमसे और दूर नहीं रहना है। मुझे तुम्हें जल्दी से जल्दी अपना बनाना है। मैं तुम्हारे साथ जो भी करूं पूरा हक से करना चाहता हूं। सारी दुनिया को बताना चाहता हूं तुम सिर्फ मेरे हो, सिर्फ मेरे। इतना कहकर ओम ने उसे अपने बाहों में भर लिया। प्रीति ने भी सरमत में अपना चेहरा उसके चेस्ट पर छुपा लिया। रितिका जाकर घर पहुंच गई थी और उसने देखा रूपा और जूही दोनों शॉपिंग करने के लिए मॉल जा रही थी। रूपा ने रितिका को देखकर कहा, रिति, हम दोनों शॉपिंग पर जा रहे हैं, तू तेरे भैया पर नजर रखना, उसे बाहर मत जाने देना, हम थोड़ी देर में आ जाएंगे। प्रीति भी अपने दोस्त के यहाँ गई है, वह भी थोड़ी देर में आ जाएगी।
रितिका ने हाँ कहा और अपने कमरे में चली गई। जूहीपुर रूपा भी शॉपिंग के लिए निकल गए और वरुण कंपनी में था और तेरा कौन स्टेशन में अपने कोई केस में बिजी था। इसीलिए रितिका को इस टाइम सही लगा पायल और प्रयास के बात कराने के लिए। वह प्रयास के कमरे में गया और अपना फ़ोन दे दिया और कहा, भाई, पायल ने कॉल किया था, वह तुझसे बात करना चाहती है। तू जल्दी बात कर ले, मैं बाहर हूँ। इतना कहकर रितिका बाहर चली गई और प्रयास ने पायल को कॉल लगाया। दूसरी तरफ से पायल ने ही कॉल रिसीव किया और कहा, हेलो। पायल की हेलो सुनते प्रयास करेगा जैसे उसको बहुत कुछ मिल गया। प्रयास ने कहा, डार्लिंग जो भी बोलो, माँ बाप से छुपकर प्यार करना और चोरी छुपे बातें करने में अलग ही मजा है। पायल ने कहा, प्रयास I miss you. प्रयास ने कहा, मी टू डार्लिंग, तुम्हें मेरे पास आना है। पायल ने कहा, हाँ तुमसे मिलना है, तुम्हें देखने के लिए बहुत मन हो रहा है, लेकिन कैसे? प्रयास ने कहा, तुम चिंता मत करो, रितिका सब मैनेज कर लेगी। पायल ने कहा, वो बंदर माइकल अगर देखेगा तू जाकर पापा को कह देगा, क्या हमें इतना बड़ा रिस्क लेना चाहिए? प्रयास ने कहा, मेरे मम्मी पापा आने में टाइम है, इसलिए इसलिए अगर तुम मेरे पास आओगे तो मुझे अच्छा लगेगा। पायल ने कहा, प्रयास, मैं भी तुम्हारे पास आना चाहती हूँ, लेकिन। प्रयास ने कहा, ओ हो बाबा, तुम बिल्कुल भी चिंता मत करो, रुक मैं कुछ आइडिया देता हूँ तुम्हें। पायल ने कहा, ठीक है, मैं इंतजार कर रही हूँ, तुम बताओ। प्रयास ने कहा, डार्लिंग, मैं नितिन को कहता हूँ वह तुम्हें घर के पीछे से आकर पिक करेगा और मेरे घर में छोड़ देगा, और जाते टाइम तुम्हें रितिका ले जाकर छोड़ देगा। पायल ने कहा, ठीक है, तुम नितिन के साथ बात कर लो, मेरे भी रेडी हो जाती हूँ, लेकिन अगर हम दोनों पकड़े गए ना तो दोनों ही फंस जाएंगे। प्रयास ने फिल्मी अंदाज में कहा, डार्लिंग, लव में अगर रिस्क नहीं रहेगा तो वह कैसा इश्क है? तुमने गाना नहीं सुना है, इश्क किया तो डरना क्या, हाँ जब इश्क किया तो डरना क्या। पायल ने कहा, प्रयास, अगर यह इश्क पकड़ में आ गई ना तो लाइफ फिनिश। प्रयास ने कहा, डार्लिंग, तब तुम डर रहे हो, मुझे नहीं पता था मेरी झांसी की रानी को डर भी लगती है। पायल ने कहा, प्रयास कैसे ना डरूं, तुम मेरे पापा को नहीं जानते हो, वह बहुत खतरनाक है। पहले मैं किसी बात के लिए नहीं डरती थी, लेकिन मुझे तुम्हारे लिए डर लगता है। तुम्हें खोने से डरती हूँ मैं, इसीलिए तुम्हें सही सलामत देखना चाहती हूँ।
तुम्हें कोई भी चोट पहुंचेगा वह मुझसे बर्दाश्त नहीं होगा। प्रयास ने कहा, डार्लिंग, तुम मेरे चिंता मत करो, मुझे कुछ भी नहीं होगा और ससुर जी के साथ बहुत जल्द मुलाकात होगा। पायल ये सुनकर हंसने लगी और कहा, ठीक है, जब तुम उनसे मिलोगे तो वो तुम्हारे स्वागत के लिए फूलों की बारिश करते ही या कांटे के आघात देते हैं, मैं ये जानने के लिए बेसब्र से इंतजार कर रही हूँ। प्रयास ने कहा। प्रयास ने कहा, मैं तो सोच रहा हूँ, मैं पायल महारानी के राज्य को जीतकर तुम्हें मेरे बाहुबंधन में बांधकर ये महाप्रतापी सम्राट प्रयास के राज्य में स्वागत करूंगा। पायल ने कहा, महाशय प्रयास कुमार, कैरेका से बाहर निकलो और जल्दी नितिन को कॉल करो, नहीं तो मैं आपके पास नहीं जा पाऊंगी। बहुत मुश्किल से नितिन पायल को लेकर प्रयास के घर में छोड़ा। नितिन ने पायल से कहा, तुम टेंशन मत लेना, माइकल बार में डांस कर रहा है, कल जब आना चाहोगे तभी मुझे एक कॉल कर देना, तभी मैं आकर फिर से यहाँ से लेकर चले जाऊंगा तुम्हें। प्रयास ने कहा, thank you दोस्त, तू ना होता तो हम दोनों मिल नहीं पाते। नितिन ने कहा, अबे दोस्ती में नो सॉरी नो thanks, तू ये डायलॉग सुना नहीं है क्या? ये सुनकर तीनों हंसने लगे और नितिन वहां से जाने लगा। तभी रितिका ने कहा, नितिन भाई थोड़ी देर रुको और जूस पीकर जाओ। नितिन ने कहा, रितिका तेरे भाभी तेरे घर पर पहली बार आई है, तू जाकर उसको जूस पिला, मैं अभी यहाँ से जा रहा हूँ, जब लेने आना हो तब कल कर देना। प्रयास ये सुनकर मुस्कुरा रहा था और पायल ने दुल्हन के जैसे शर्मा रही थी। रितिका और पायल के बीच बहुत अच्छी बातचीत हुई। तभी रितिका ने कहा, आप भाई के साथ उसके रूम में बैठकर बात करो, मैं आपके लिए जूस लेकर आती हूँ। पायल ने कहा, रितिका जूस की कोई ज़रूरत नहीं है, तुम मेरे से प्यार कर बैठे। रितिका ने कहा, अरे नहीं नहीं, तुम भाई के साथ बैठकर बात करो, मैं वो भी यहाँ से जा रही हूँ। फिर वह वहाँ से किचन में चली गई। तभी प्रयास ने पायल के हाथ पकड़ा और उसे खींचकर अपने कमरे में लेकर चला गया। पायल की धड़कन तेज हो गई थी, इसका पता था प्रयास अभी क्या करने वाला है। पायल रूम में आकर देखा तो रूम को बहुत अच्छे से सजाया गया था। पायल ने कहा, तुम्हारा रूम बहुत अच्छा है। प्रयास ने उसके पास गया, उसे अपने बाहों में भर लिया और कहा, कुछ दिन को बाद ये रूम हम दोनों का होगा। पायल शर्मात हुए अपनी चेहरा नीचे कर ली। प्रयास को ये देखकर पायल के ऊपर बहुत प्यार आ रहा था। प्रयास ने उसका चेहरा ऊपर किया और कहा, क्या शर्माना है, तुम ऐसे शर्माते हुए बहुत सुंदर लग रहे हो, मन तो कर रहा है तुम्हें खा जाऊं। ये सुनकर पायल का चेहरा पूरा लाल पड़ गया था। वह तो शर्म से प्रयास को देखने नहीं पा रही थी। वह प्रयास के आंखों में अपने लिए बहुत प्यार देख पा रही थी।
प्रयास ने धीरे से पायल के माथे पर प्यार से किस किया। इस प्यार भरे एहसास से पायल की आंख अपने आप बंद हो गई। प्रयास की नज़र पायल के होठों पर गया और उसके गला सूखने लगा। पायल के होंठ लाल और रसीले दिख रहे थे, जो प्रयास का प्यास बढ़ा रही थी। प्रयास ने और खुद को कंट्रोल नहीं कर पा रहा था, क्योंकि वह पायल को बहुत प्यार करता था और उसके सामने खुद को कंट्रोल कर पाना मुश्किल था। इसीलिए प्रयास ने अपना चेहरा धीरे धीरे पायल के होठों के पास ले जाने लगा। प्रयास ने पायल की होठों पर अपने होंठ रख दिया और धीरे धीरे उसके होठों को चूमने लगा। पायल और प्रयास दोनों का ये दूसरा किस था और प्यारा सा एहसास था। पायल को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि वह क्या करें, उसके दिल जोर जोर से धड़क रही थी। वह प्रयास के एहसासों को जी रही थी। फिर वह भी कुछ देर के बाद प्रयास को साथ किस करने लगी। दोनों एक दूसरे के प्यार में खो गए थे और दूसरे को बेतहाशा चूम रहे थे। प्रयास किस करते हुए ही पायल को बैग के पास ले गया था और उसे बैग पर लेटा कर और उसके ऊपर आ गया और किस करने लगा। करीब पंद्रह मिनट तक किस करने के बाद पायल को सांस लेने में तकलीफ होने लगी। प्रयास उसे छोड़ दिया और उसके गले को चूमने लगा। पायल बस आंख बंद करके जोर जोर से सांस ले रही थी और प्रयास के प्यार में मदहोश हो रही थी। प्रयास अपने हाथों से पायल के पूरे शरीर को सहला रहा था। उसने जोर लगाकर दबा दिया तो पायल के मुंह से चीख निकल गई। तब जाकर प्रयास होश में आया और पायल को देखने लगा। फिर वह फटाक से उठकर बैठ गया और पायल को सॉरी कहकर बाथरूम में घुस गया, क्योंकि उसके शरीर पूरा गर्म हो चुका था। अगर वह कुछ देर पायल के सामने रहता तो वह अपने आप को बिल्कुल कंट्रोल नहीं कर पाता, इसलिए वह अपने आप को ठंडा करने के लिए बाथरूम में घुस गया। कुछ देर बाद पायल अपनी आंखें खोलकर देखा तो प्रयास नहीं था और बाथरूम से पानी गिरने के आवाज आ रहा था। फिर पायल अपने आप को ठीक किया और बेड पर बैठ गई। थोड़ी देर के बाद प्रयास भी बाहर निकल कर आया, तभी वह सिर्फ टावेल लपेटा हुआ था। पायल ने उसे ऐसे देखकर अपनी आंख बंद कर लिया। प्रयास ने भी जल्दी जाकर अपना कपड़ा पहन लिया और पायल के पास बैठ गया। प्रयास ने कहा, सॉरी डार्लिंग, मैं थोड़ा अनकंट्रोल हो गया था, तुम्हारे बिना मर्जी जाने तुम्हारे साथ यह सब कर रहा था। आगे मैं अब ऐसा कभी नहीं करूंगा, जो भी होगा शादी के बाद सब होगा। पायल प्रयास के मुंह से ये सब सुनकर उसके गले लग गई और कहा, तुम सॉरी मत कहो, तुम्हारा मेरे ऊपर पूरा हक है, तुम अकेले सब दोष अपने ऊपर मत लो, क्योंकि मैं भी थोड़ा बहक गई थी और इसमें कोई प्रॉब्लम भी नहीं है। प्रयास ने उसे जोर से गले लगा लिया और कहा, फिर भी हम दोनों अपना पूरा कंट्रोल नहीं खाएंगे और पूरा रोमांस शादी के बाद ही करेंगे, लेकिन मैं तुम्हें किस करना नहीं छोड़ सकता, क्योंकि तुम्हारे होठों ने मुझे तुम्हारा एडिक्ट बना दिया है।
प्रयास ने इतना कहकर फिर से उसके होठों को चूम लिया। पायल ने कहा, प्रयास, अगर ऐसा कोई मैजिक होता जिससे पापा हमारी शादी के लिए मान जाते तो कितना अच्छा होता। प्रयास ने कहा, डार्लिंग, तुम चिंता मत करो, वह भी जल्दी होगा। पायल ने अपने पोज से एक फोटो निकाला और प्रयास को दिखाते हुए कहा, प्रयास, इस फोटो में जो लड़का है उसे देखो, क्या तुम इनको जानते हो? प्रयास ने कहा, अरे, इनका चेहरा थोड़ा थोड़ा मेरे माँ के चेहरे के साथ मिल रहा है, लेकिन डार्लिंग तुमने ये फोटो कहाँ से मिला? और ये फोटो में जो लड़की है वह कौन है? पायल ने कहा, प्रयास, ये लड़की जो है वह मेरी बुआ है और ये लड़का उनके लवर था। प्रयास ने पायल को अपने गोद में बिठा लिया और अपना चेहरा उसके कंधे पर रखा और दोनों हाथों से उसके कमर को पकड़ लिया, फिर कहा, लेकिन पायल डार्लिंग, ये सब फोटो तुम मुझे क्यों दिखा रहे हो? पायल ने कहा, आगे जानेंगे नेक्स्ट चैप्टर में, तब तक इंतजार कीजिए। दोस्तों, आप लोग पढ़ते हैं लेकिन कमेंट नहीं करते हैं। जब चैप्टर अच्छा लगता है तो कमेंट लिखकर बोलना चाहिए ना। रोज टाइम निकाल कर बड़ा बड़ा चैप्टर देती हूँ, लेकिन आप लोग एक भी कमेंट नहीं करते हो। एक दो दोस्तों को छोड़कर और कोई भी कमेंट नहीं करते हैं, इसीलिए लिखने के लिए मन नहीं होता है। आप लोग कमेंट करेंगे तो मुझे लिखने के लिए अच्छा लगेगा ना। छोटा लिखने पर जैसे आप लोग बोल रहे हैं वैसे ही अगर चैप्टर अच्छा लगे तो बोलना चाहिए ना। कमेंट जिन जिन लोगों ने किया है उनको बहुत बहुत धन्यवाद। आज भी चैप्टर थोड़ा छोटा लिखा है, लेकिन कल से आप लोगों को चैप्टर बड़ा मिल जाएगा। आगे क्या होगा? क्या पायल और प्रयास दोनों पकड़े जाएंगे? क्या दोनों पता लगा पाएंगे फोटो का राज? जाने के लिए पढ़ते रहिए मेरी यह प्यारी सी love story my lovely sweetheart, सिर्फ पॉकेट एफएम पर। हेलो फ्रेंड्स, आप लोगों को आज का चैप्टर कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना। आप लोगों को अगर चैप्टर अच्छा लगा तो प्लीज़ रिव्यू देना मत बोलना और कमेंट लाइक ज़रूर करना। प्रयास ने इतना कहकर फिर से उसके होठों को चूम लिया। पायल ने कहा, प्रयास, अगर ऐसा कोई मैजिक होता जिससे पापा हमारी शादी के लिए मान जाते तो कितना अच्छा होता। प्रयास ने कहा, डार्लिंग, तुम चिंता मत करो, वह भी जल्दी होगा। पायल ने अपने पोज से एक फोटो निकाला और प्रयास को दिखाते हुए कहा, प्रयास, इस फोटो में जो लड़का है उसे देखो, क्या तुम इनको जानते हो? प्रयास ने कहा, अरे, इनका चेहरा थोड़ा थोड़ा मेरे माँ के चेहरे के साथ मिल रहा है, लेकिन डार्लिंग तुम्हें ये फोटो कहाँ से मिला?
और ये फोटो में जो लड़की है वह कौन है? पायल ने कहा, प्रयास, ये लड़की जो है वह मेरी बुआ है और ये लड़का उनके लवर था। प्रयास ने पायल को अपने गोद में बिठा लिया और अपना चेहरा उसके कंधे पर रखा और दोनों हाथों से उसके कमर को पकड़ लिया, फिर कहा, लेकिन पायल डार्लिंग, ये सब फोटो तुम मुझे क्यों दिखा रहे हो? अब आगे। पायल ने कहा, इस लड़की मतलब मेरी बुआ और उनके लवर को प्लान करके फंसाकर मारने में सफल होने वाले इंसान को नहीं जानना चाहती हूँ। प्रयास पायल के चेहरे को देखते हुए कहा, तुम क्या कह रहे हो? मैं कुछ समझ नहीं पा रहा हूँ। तुम पहले मुझे सारे बात बताओ, फिर मैं कोई डिसीजन लूँगा। पायल ने प्रयास को सारी बात शुरू से लेकर लास्ट तक बता दिया और कहा, प्लीज़ तुम उस मोहन पटनायक को ढूंढो, वह कौन है और कहाँ है। प्रयास ने पायल को कसकर गले लगाया और उसके गालों को चुनते हुए कहा, डार्लिंग तुम यहाँ पर मेरे साथ प्यार करने और प्यार भरी बात करने आए थे या ये सब प्लानिंग करने आए थे? पायल ने पप्पी जैसा शक्ल बनाकर प्रयास को देखा जैसे कह रही हो, प्लीज़ मेरी हेल्प करो। प्रयास उसके चेहरे को देखकर पिघल गया था, लेकिन उसका और भी मजा लेना चाहता था, इसलिए उसने कहा, डार्लिंग मैं तुम्हारा काम करूंगा, लेकिन मुझे क्या मिलेगा? पायल ने उसे देखा और मासूमियत से पूछा, तुम्हें क्या चाहिए बोलो। प्रयास ने अपने चेहरे पर शैतानी मुस्कान लाकर अपने होठों पर उंगली रखकर कहा, मुझे रिश्वत में तुम्हारे होठों का मीठा रस पीना है जो तुम मुझे खुद पिलाओगे। ये सुनकर पायल बड़ी बड़ी आंखें करके प्रयास को देख रही थी, लेकिन उसके पास इसके बाद मानने का अलावा और कोई रास्ता नहीं था। लेकिन वो पहले कभी अपने और से किस नहीं किया था। हर बार तो प्रयास शुरू करता था। वो वह प्यारे पल को एंजॉय करता था और थोड़ा बहुत प्रयास का साथ देती थी। प्रयास पायल को ऐसे देखकर मुस्कुरा रहा था जो पायल को चिढ़ मच रही थी। पायल ने कहा, तुम पहले आंखें बंद करो, फिर मैं तुम्हें किस करूंगी। प्रयास मुस्कुराते हुए आपने आंखें बंद कर लिया। पायल ने धीरे धीरे अपनी होठों को ले जाकर उसके होठों पर रख दिया और धीरे से चूमकर अलग होने लगी। लेकिन प्रयास कहाँ छोड़ने वाला था। वह उस छोटी सी किस को फ्रेंच किस में बदल दिया और लंबा खींच लिया। उसके एक हाथ पायल की ड्रेस के नीचे चला गया था और उसके कमर पेट का सहला रहा था। उसके सहलाने की वजह से पायल के शरीर में सिहरन दौड़ रही थी। करीब दस मिनट के बाद दोनों एक दूसरे से अलग हुए। फिर प्रयास ने कहा, ठीक है, मैं कल उस कॉलेज में जाऊंगा, फिर पता लगा लूंगा। पायल ने कहा, तो फिर कल से शुरू होगी हमारा सीक्रेट मिशन, लेकिन किसी को पता नहीं चलना चाहिए हमारे मिशन के बारे में जब तक वह कंप्लीट नहीं हो जाता। ठीक है प्रयास, बहुत लेट हो गया है, मैं अभी चलती हूँ, नहीं तो तुम्हारे घर वाले आ जाएंगे और हम दोनों पकड़े जाएंगे।
प्रयास ने कहा, ठीक है, हमारे मिशन के बारे में किसको नहीं पता चलेगा, लेकिन तुम आज यहीं पर रह जाओ ना मेरे पास। इतना कहकर वो उसे कसकर गले लगा लिया। दोनों के बीच में थोड़ा सा भी गेप नहीं था। कुछ देर ऐसे ही दोनों एक दूसरे के बाहों में बैठे रहे। फिर पायल ने अपने दोनों हाथ उसके गले में डाल दिया और घेरा बनाकर कहा, अगर मैं यहाँ पर तुम्हारे पास रुकूँगी तो तुम्हारे परिवार वाले पूछेंगे ये कौन है, तभी तुम क्या कहोगे? प्रयास ने भी उसकी आंखों में देखते हुए कहा, डार्लिंग मैं कहूँगा ये सुंदर लड़की कौन है, मुझे नहीं पता, क्या ये लड़की नए नए इस कॉलोनी में आया है क्या? पायल ये सुनकर उसके गले से अपने हाथों को निकालकर उसके कानों को पकड़ लिया और कहा, क्या कहा तुमने? तुम मुझे नहीं जानते हो मैं कौन हूँ? कॉलोनी में आई हुई नई लड़की, रुको तुम अभी मैं तुम्हें बताता हूँ मैं कौन हूँ। इतना कहकर वह प्राइस की गोद से उतर गई और एक तकिया उठा करो प्रयास को मारने के लिए भागने लगी। प्रयास भी भाग रहा था और कह रहा था, सॉरी डार्लिंग। इतना कहकर उसे बाहों में भर लिया और कहा, मैं कहूँगा यह मेरे डार्लिंग है जिसे मैं बेपनाह प्यार करता हूँ, जिसके बिना मैं जीने के बारे में को भी सोच भी नहीं सकता। इतने कम दिन में वह मेरा जान और मेरे जीने की वजह बन चुकी है, जिसमें भूलने के बारे में कभी सोच भी नहीं सकता। इतना सुनकर पायल बाबू कहोगी और उसकी आंखों से आंसू बहने लगी और वह प्रयास को कसकर गले लगा लिया और कहा, तुम भी मेरे सब कुछ बन चुकी हो, मतलब सब कुछ जो प्यार मैं बचपन से ढूंढ रही थी वही प्यार मैं तुमसे पा रही हूँ। मुझे अब तुम्हारे अलावा कुछ भी नहीं चाहिए और कोई भी नहीं चाहिए। प्रयास उसके मूड को ठीक करने के लिए और इस बातों से उसके ध्यान हटाने के लिए उसने जो पेंटिंग बनाया था वह सब पायल को दिखाने लगा। पायल वह सब पेंटिंग देख रही थी और बहुत खुश हो रही थी। उसने खुशी से झूमते हुए कहा, वाह you are amazing. Prayas Payal को देखते हुए कहा, लेकिन तुमसे कम। पायल ने कहा, इतना लेट हो रहा है, अब मैं चलती हूँ। प्रयास ने कहा, ठीक है रुको, मैं नितिन को कॉल कर रहा हूँ, लेकिन तुम अगर और थोड़ी देर रुकते तो अच्छा होता, क्योंकि हम दोनों रोज नहीं मिल पा रहे हैं और अच्छे से बात भी नहीं हो पा रहा है। तुम्हें देखने के लिए तरसता रहता हूँ। पायल ने कहा, प्रयास, अगर हम दोनों के परिवार को पता चल जाएगा ना और उन लोगों ने हमें एक साथ देख लिया तो सब प्लानिंग बेकार हो जाएगी। तभी प्रयास पायल ने प्रयास को जोर से कसकर गले लगाया और प्यार से उसके माथे पर किस किया। इतने दिनों के बाद प्रयास आज बहुत खुश था। तभी रितिका ने पायल को जूस लाकर दिया। पायल जो स्पीकर नितिन के साथ घर वापस चली गई।
तभी प्रीति भी घर आ गई थी। रितिका ने उसे सब कुछ बता दिया था। प्रीति अभी अपने रूम में फ्रेश हो रही थी, लेकिन एक बड़ी गलती पायल ने कर दी थी, जो अपना पर्स लेना भूल गई थी। थोड़ी देर के बाद जूही और रूपा घर पहुंच गए। जूही सीधा किचन में चली गई, लेकिन रूपा थकान मिटाने के लिए सोफे पर बैठ गई। तभी उसकी नज़र वह पर्स के ऊपर गया। रूपा ने उस पर्स को उठाया और खोल कर देखा तो उसको लगा जैसे उसके पैर के नीचे से जैसे जमीन खिसक गई। उसको कुछ समझ में नहीं आ रहा था, यह क्या हो रहा है। वह थोड़ी देर के लिए पत्थर बन चुकी थी और उसका दिमाग खाली हो चुका था। रूपा ने देखा कि उस पर्स में जो फोटो था वह फोटो और किसी का नहीं, रुद्र और उसकी गर्लफ्रेंड की है। लेकिन ये फोटो हमारे घर पर कैसे आया? रूपा जोर से चिल्लाया, रितिका, रितिका। रितिका ने आकर कहा, क्या हुआ माँ, इसी जोर जोर से चिल्ला क्यों रही है? जूही भी किचन से बाहर आ गई, पूछा, क्या हुआ, तू इतना चिल्ला क्यों रही रूपा? रूपा ने कुछ नहीं कहा। वह रितिका को पूछा, रितिका ये पर्स किसका है? जब हम लोग नहीं थे तो तब तू किसको घर पर बुलाई थी? रितिका ने कहा, वाह माँ, यह मनी पर्स मेरे दोस्त की है, वह गलती से छोड़कर गई है। तू कब से सीआईडी बन गया है, यह मुझे दे दे, मैं उसको कल दे दूंगी। इतना कहकर रितिका ने पर्स रूपा के हाथों से लिया और वहां से चली गई। रितिका तो डर गई थी। वह जाकर प्रीति को कहा, दीदी आज मैं मरने वाली थी, लेकिन बच गई। अगर माँ का पता चलता ना तो वह मुझे अभी मार डालती। प्रीति ने कहा, लेकिन मुझे लग रहा है रितिका, पायल के फैमिली के साथ कुछ तो प्रॉब्लम है हमारी फैमिली में, क्योंकि पापा मम्मी ने भी प्यार को मानते हैं और चाचा चाची ने भी तो लव मैरिज किया था, तो वो लोग प्रयास भैया को पायल से दूर करना क्यों जाएंगे? मुझे लगता है कुछ तो है जो हम लोग नहीं जानते हैं, लेकिन फिर भी हम लोग भैया और पायल को मिलाने के लिए कोशिश करेंगे, क्योंकि इन सब में उन दोनों की कोई गलती नहीं है, तो उन दोनों क्यों इसमें एक दूसरे से अलग रहकर कीमत चुकाए। रितिका ने कहा, दीदी आप सही कह रहे हैं, मुझे भी ऐसा ही लगता है, लेकिन सच कभी छुप नहीं सकता, कभी ना कभी बाहर तो आएगा, तभी हमें पता चल जाएगा क्या है। तब तक हमें सावधानी से काम करना पड़ेगा, क्योंकि मुझे लगता है पायल के पापा बहुत पहुंचे हुए आदमी हैं। अगर उनका पता चलेगा तो वह कुछ ना कुछ कर सकते हैं और हमारे परिवार को खेती पहुंचा सकते हैं। फिर दोनों ऐसे बात करते करते सो गए। रूपा ने जूही को कह दिया था फोटो के बारे में। उन दोनों ने वरुण और तरुण को नहीं बताया था, क्योंकि वह दोनों बहुत गुस्सा हो जाते। फिर रूपा और जूही को भी पता नहीं था कि कौन आया था घर में और किसने ये फोटो छोड़कर गई है। पहले उन दोनों ने सब जानने के लिए प्रयास करेंगे सोचा, फिर बताएंगे।
रूपा रात भर सो सोकर सोच रही थी, वह मनीपर्स किसका है? क्या पायल हमारे घर पर आई थी? ये तीनों तो मुझे कुछ नहीं बताएंगे, फिर मुझे पता लगाना पड़ेगा। तभी तरुण ने रूपा को बाहों में भर लिया और उसके होठों को चूमने लगा। फिर दोनों अपने प्यार में खो गए और रूपा थोड़ी देर के लिए वह सब बात भूल गई। जूही भी बेड पर सोते सोते यही सब सोच रही थी। वरुण ने कहा, इतना क्या सोच रहे हो? प्रयास के बारे में जो होगा हम लोग देख लेंगे, तुम इतना टेंशन मत लो। मुझे तुम्हें टेंशन में देखने में अच्छा नहीं लगता है, मुझे तुम्हारे खिला खिला चेहरा देखने में अच्छा लगता है और तुम्हें प्यार करने में अच्छा लगता है। इतना कहकर वो उसके ऊपर आ गया और उसे चूमने लगा, उसके शरीर पर हाथ फिराने लगा। वरुण कितना करते हैं, जूही भी मदहोश होने लगी। फिर थोड़ी देर के बाद दोनों के कपड़े नीचे पड़े हुए थे और जूही की सिसकियां कमरे में गूंज रही थी। दोनों एक दूसरे के प्यार में खो गए। दूसरे दिन सुबह सब ने उठकर आपने अपने काम खत्म किया, फिर अपने अपने कॉलेज जाने के लिए निकल गए। वरुण और तरुण अपने अपने कामों में निकल गए। प्रकाश अपने स्कूल चला गया और प्रीति और रितिका अपने अपने कॉलेज चले गए। प्रयास कॉलेज जाने के लिए निकला तभी रूपा ने कहा, प्रयास, पापा के बात याद है ना, अगर तू उस लड़की के साथ कुछ भी प्रॉब्लम क्रिएट किया तो तू तेरे माँ का मरा हुआ मुंह देखेगा। प्रयास ने कुछ नहीं कहा, वह बस चुपचाप वहां से चला गया। जूही ने आकर रूपा को कहा, क्या हम लोग प्रयास को दुख पहुंचा रहे हैं? क्योंकि हम लोगों को पता है जिसको प्यार करते हैं उसे भूलना कितना मुश्किल है। फिर भी हम लोग प्रयास को पायल को भूलने के लिए मजबूर कर रहे हैं, क्या ये गलत नहीं है? मुझे प्रयास का मुरझाया चेहरा देखकर अच्छी नहीं लगती है। हर टाइम कितना खुशमिजाज हंसता रहता था, लेकिन अभी तो जैसे हंसना ही भूल गया है। रूपा ने कहा, जूही, मुझे भी पता है, मुझे भी दुख लग रहा है उसके दुख देखकर, लेकिन तुझे पता है ना रुद्री के साथ क्या हुआ था? हर मम्मी पापा कैसे मरे? सबको पता है कि मम्मी पापा का हादसा हुआ था, लेकिन मुझे पता है मेरी मम्मी पापा सिर्फ मेरे भाई को मरते हुए देखकर मर गए। मैं कुछ पायल के पापा के वजह से मेरे मम्मी पापा भाई को खोया है, इसीलिए मेरे बेटे को मेरे भाई के जैसे मरते भी नहीं देख सकती। वह प्यार को खोकर जी सकता है, लेकिन उसे मैं जान से मरने नहीं दे सकती। जूही ने रूपा को गले लगा लिया। रूपा जूही के गले लगकर बहुत रोई। फिर दोनों अपने आप को शांत किया और अपने अपने कामों में लग गए। उधर प्रयास अपने सीक्रेट मिशन में लग गया था। पहले वह उस कॉलेज में गया जिस कॉलेज में पायल की बुआ पढ़ती थी। वहां पर एक बजे पीएम को कुछ पैसा दिया और पुराने रिकॉर्ड में ढूंढने के लिए कहा। प्रयास मन ही मन सोच रहा था, पायल ने मुझे बहुत अच्छे काम में लगा दिया है, बदमाश कहीं की। वह मन ही मन बहुत चिढ़ रहा था, लेकिन क्या करे, करना भी था।
बहुत पुराने दिनों का एक फाइल निकाला पियो ने। प्रयास ने वो फाइल को खोलकर देखा तो एक नाम के पास अपने गांव का नाम देखकर चौंक गया और मन ही मन सोच रहा था, ये तो हमारे घर का एड्रेस है, लेकिन ये रुद्र का हमारे एड्रेस के साथ क्या कनेक्शन है और ये रुद्र हमारा क्या लगता है? हमारे सब कागज पत्र में यही एड्रेस है। जब भी मैं पापा को पूछता हूँ ये एड्रेस किसका है तो पापा कहते हैं ये मेरा परमानेंट एड्रेस है, लेकिन कभी भी वो हमें वहाँ पर लेकर नहीं गए। बहुत ढूंढने के बाद प्रेस को मोहन पटना का एड्रेस मिला। फिर वह एड्रेस लेकर मोहन पटना के घर की ओर निकल गया। दूसरी तरफ रितिका कॉलेज पहुंचा गई। उस दिन कॉलेज में रस्सी वाला गेम था। एक रस्सी के एक साइड में दूसरे कॉलेज के बच्चों ने पकड़ा था और दूसरे साइड को रितिका और रितेश के कॉलेज के बच्चों ने पकड़ा था। रितेश के पीछे रितिका खड़ी थी। रितेश ने कहा, रितिका तुम इतने पीछे क्यों खड़ी हो? यहाँ आओ और रस्सी को अच्छे से पकड़ो। रितिका आकर रितेश के पीछे से रस्सी को अच्छे से पकड़ा। तभी उसके बाल आगे आ रहे थे, इसलिए वह रस्सी को अपने कंधे पर रखकर अपने बालों को बांधने लगी। ये सब रितेश खड़ा होकर देख रहा था और कहा, रितिका अब तुम रेडी हो ना, रस्सी को अच्छे से पकड़ो। ऋतिक ने हाँ में सिर हिलाया और दोनों साइड के बच्चे रस्सी खींचने के लिए रेडी हो गए। तभी तभी दोनों कॉलेज के स्टूडेंट दोनों तरफ से रस्सी खींचना शुरू कर दिया। जब रितेश और रितिका के कॉलेज के स्टूडेंट रस्सी को जोर से खींच रहे थे, तभी दूसरी तरफ के बच्चों को इस तरफ के बच्चे जोर से अपने तरफ खींच लिया। अपनी तरफ खींचने की वजह से रितिका सबसे पीछे खड़ी थी, इसीलिए वह नीचे गिर गई और रितेश उसके आगे खड़े होने की वजह से उसके ऊपर गिर गया। रितिका नीचे थी, रितेश उसके ऊपर था। रितिका को बहुत अच्छा लग रहा था रितेश को इतना पास पाकर। दोनों एक दूसरे के आंखों में देख रहे थे, दोनों एक दूसरे में खो गए थे। जब बच्चों की आवाज़ सुनाई दिया तभी जाकर दोनों होश में आए और उठकर खड़े हो गए। रितेश ने रितिका को पूछा, तुम्हें कुछ हुआ तो नहीं है ना? रितिका ने ना में सिर हिलाया। फिर दोनों दूसरे खेल की तरफ चले गए। वो पहला खेल रितिका के कॉलेज गया था। दूसरे खेल में दोनों पार्टनर के एक एक पैर में रस्सी बांध दिया जाएगा। लड़कियों के बाएं पैर में और लड़कों के दाएं पैर। ऑफिसर कूपन नंबर बांट रहे थे। जिसकी कूपन नंबर दूसरे के कूपन नंबर से मैच होगा वह दोनों पार्टनर बनकर खेलेंगे। रितिका ने जब कूपन नंबर लिया तभी उसने देखा कि रितेश का नंबर रितिका के नंबर से मैच कर रहा है। रितिका बहुत खुश हो गई। रितिका को लगा शायद भगवान भी चाह रहे हैं हम दोनों एक दूसरे के पास आए।
रितिका ने रितेश के पास आकर अपना कूपन नंबर दिखाया तो रितेश ने कहा, ओहो, फिर तुम मेरे पार्टनर हो। रितिका मन में सोच रही थी, हाँ मैं तुम्हारा पार्टनर, लेकिन मैं तुम्हारे पार्टनर एक गेम में नहीं पूरे लाइफ का पार्टनर बनना चाहती हूँ। नहीं कब मेरे इंतजार खत्म होगी और तुम मुझे प्रपोज करोगे। फिर दोनों खेलने के लिए प्लेग्राउंड में चले गए, पर जाकर दोनों ने पैर में रस्सी बांध लिया। रितिका के दाएं पैर में और रितेश के बाएं पैर में रितेश ने रस्सी बांधा। ये खेल के नियम ये है कि दोनों के पैर में रस्सी बांधने के बाद दोनों एक दूसरे के हाथ पकड़कर चलेंगे। रितिका सोच रही थी वह रितेश के हाथ पकड़ के लिए, लेकिन रितेश हाथ नहीं बढ़ा रहा था। रितिका सब बच्चों को देख रही थी, शुभ जोड़ी एक दूसरे के हाथ पकड़े हुए थे। तभी रितेश ने अपना हाथ लाकर रितिका के कंधे पर रख दिया और कहा, रितिका अब तुम रेडी हो ना? रितिका बहुत खुश हो गई और हाँ में सिर हिलाया। रितेश और रितिका दोनों भाग रहे थे, लेकिन तभी रितेश नीचे गिर गया और उसके साथ सब रितिका भी गिर गई, क्योंकि दोनों के पैर एक दूसरे के पैर से बंधे हुए थे। उसकी वजह से एक के गिरने से और एक गिरेगा ही गिरेगा। रितेश के पैर में चोट लग गई थी, फिर भी दोनों उठकर खड़े हुए, लेकिन रितेश भाग नहीं पा रहा था, इसीलिए रितिका ने रितेश के कंधे को सहारा दिया और दोनों एक साथ चलने लगे। बाहर बैठे सब लोग देख रहे थे दोनों को, दोनों की जोड़ी बहुत मस्त लग रही थी। रितिका और रितेश दोनों एक साथ चल रहे थे। धीरे धीरे बहुत बच्चे आउट हो गए, लेकिन रितिका रितेश हार नहीं माने थे। लास्ट में दोनों ही जीते। सब खेल खत्म हो गया। लास्ट में रितेश अपने बैग में सब सामान रख रहा था, तभी अपने बैग में कुछ ढूंढने लगा जो रितिका ने दूर से देख ली थी। रितिका रितेश के पास गई और पूछा, रितेश तुम कुछ ढूंढ रही हो क्या? क्या मैं तुम्हारी कोई मैं हेल्प कर सकती हूँ? रितेश ने कहा, नहीं रितिका, मुझे तुम्हारी कोई हेल्प नहीं चाहिए, मैं खुद ढूंढ लूंगी। रितिका ने फिर से कहा, रितेश एक दोस्त के हिसाब से तुम मुझे बोलकर तो देखो, शायद मैं तुम्हारा कोई हेल्प कर सकता हूँ। रितेश ने कहा, रितिका सुनो, मेरे एक चॉकलेट बक्स गुम हो गया है, वही ढूंढ रहा हूँ। रितिका ने मन में सोचा कि कोई हम दोनों प्लेग्राउंड में भागते टाइम गिर तो नहीं गई है। तभी रितिका जल्दी से प्लेग्राउंड में भाग कर गई और वहां पर वह बक्स को ढूंढने लगी, लेकिन उसको रितिका को कुछ नहीं मिला और उसकी मन दुखी हो गई। तभी उसने देखा वहां पर एक आदमी साफ सफाई कर रहा था। फिर वह जाकर उसने पूछा तो उसने कहा कि प्लेग्राउंड में जो सब कुछ सामान पड़ा था उस सबको लेकर कचरे डब्बे में डाल दिया है।
रितिका भागकर कचरे के डब्बे के पास गई, वहां पर तीन कचरा डब्बे था। रितिका को पता नहीं था कि इस कचरा डब्बे में रितेश की चॉकलेट डब्बा होगा, इसीलिए बोल दो तीनों कचरा डब्बा में ढूंढने लगा और उसे तीसरी कचरा डब्बे में रितेश की चॉकलेट बार मिल गई। रितिका ने बॉक्स को अच्छे से साफ किया और रितेश को लेकर दे दिया। रितेश चॉकलेट बॉक्स को देखकर बहुत खुश हो गया, जैसे उसका कोई कीमती चीज़ गुम हो गया था और उसे मिल गया हो। फिर उसने रितिका को कहा, thank you Ritika, help ना करते तो मुझे मेरा बॉक्स नहीं मिलता। लेकिन तुम्हें कैसे पता चला यह मेरा बॉक्स है? रितिका ने कहा। रितिका ने कहा, रितेश तुम भूल रहे हो कि एक दिन तुमने मुझे इस बुक से चॉकलेट निकाल कर दिया था खाने के लिए, उस दिन मैंने तुम्हारा बस देख ली थी। रितेश ने पूछा, रितिका तुम मुझे बताओ ये बॉक्स तुम्हें कहाँ पर मिला? रितिका ने रितेश को सच नहीं बताया और बातों को टाल दिया और कहा, मैंने तुम्हारे बॉक्स को अच्छे से साफ कर दिया है, मुझे लग रहा है तुम तुम्हारे बॉक्स का बहुत संभाल कर रखते हो। रास्ते में खड़े होकर दोनों बात कर रहे थे, तभी एक ट्रॉली में बोल रखा हुआ था, वो ट्रॉली गाड़ी उनकी ओर आ रहा था। रितिका फटाक से जाकर वह गाड़ी को रोक दिया। रितेश उसके इस हरकत को देख रहा था। तभी रितेश को याद आया उसके स्कूल टाइम के दोस्त के बारे में, जो और कोई नहीं था वह रितिका ही थी, जो स्कूल टाइम में रितेश के साथ पढ़ाई करती थी। रितिका के चेहरा चेंज होने की वजह से रितेश उसको पहचान नहीं पा रहा था। रितेश ने पूछा, तुम्हारा कोई भाई है क्या? रितिका ने कहा, हाँ मेरा भाई है, लेकिन मुझसे वह पाँच छः साल बड़ा है। रितेश ने सोचा इतना बड़ा लड़का तो मेरे साथ नहीं पढ़ता था, वह लड़का तो मुझसे भी छोटा लग रहा था। मतलब रितिका जब स्कूल में पढ़ाई करती तभी लड़कों के जैसे छोटे छोटे बाल रखती थी। कुछ दिन स्कूल में पढ़ाई करने के बाद उसकी दूसरे स्कूल में एडमिशन हो गई थी। उसके बाद कॉलेज में जब रितिका लंबे बाल और खूबसूरत चेहरा के साथ आई तो रितेश उसे पहचान नहीं पाया। दूसरी ओर प्रयास मोहन पटना के घर के सामने खड़ा था और उसके दरवाजे का कॉलिंग बजाया। बहुत देर तक बेल बजाने के बाद किसी ने दरवाज़ा खोला तो सामने एक बूढ़ी औरत खड़ी थी। प्रयास ने उनको मोहन पटनायक के बारे में पूछा तो बूढ़ी औरत ने कहा, बेटा वो लोग तो कब से मुझे ये घर बेचकर चले गए हैं। प्रयास ने पूछा, क्या आपके पास उन लोगों का कोई एड्रेस है? बूढ़ी औरत ने कहा, नहीं बेटा, उन लोगों का कोई एड्रेस मेरे पास नहीं है। बेटा मैं भी उनको बहुत ढूंढ रही थी लेकिन मुझे नहीं मिले वो लोग। ये सुनकर क्लास का मन दुखी हो गया और वह घर चला गया। घर पहुंचा तो रितिका और प्रीति भी घर आ चुकी थी। प्रीति और रितिका ने प्रयास को दिलासा दिया कि सब ठीक हो जाएगा, लेकिन रितेश मन ही मन अपने वो छोटी बाल वाली दोस्त को ढूंढ रहा था और वो रात में सोते हुए सपने में भी उस दोस्त को और रितिका को देखता था। उसको दोनों का चेहरा सेम लग रहा था।
जब उसका नींद टूट गया तो उसके दोस्त ने कहा, क्या हुआ? फिर से क्या वही सपना देखा तूने? उसका मोबाइल उसके पास था, मोबाइल को अपने पास रखकर मन ही मन सोच रहा था, मैं क्यों रोज उस सपना को देख रहा हूँ। उस दिन उसका मन बिल्कुल नहीं लग रहा था। पियानो बजाते हुए वही सपना के बारे में सोच रहा था रितेश। रितिका म्यूजिक क्लास में आकर रितेश को पियानो बजाते हुए देखा। रितेश, तुम इतना जल्दी आज कॉलेज में? रितेश ने कहा, हाँ, मुझे आज कुछ काम था इसलिए इतनी जल्दी आ गया। हम आगे क्या हुआ जानेंगे नेक्स्ट चैप्टर में, तब तक इंतजार कीजिए आगे क्या होगा। क्या प्रयास ढूंढ पाएगा मोहन पटनायक को? क्या रितिका और रितेश खेल में जीत पाएंगे? क्या प्रीति के फैमिली ओम से शादी कराने के लिए राजी होंगे? रितिका ने रितेश को म्यूजिक क्लास में देखकर कहा, क्या तुम मुझे हेल्प करोगे? रितेश रितिका को हेल्प करने के लिए राजी हो गया और रितिका जाकर पियानो के सामने कुर्सी पर बैठी गई। रितेश रितिका के पीछे जाकर खड़ा हो गया और उसको पियानो बजाना में हेल्प करने लगा। इस वक्त दोनों बहुत एक दूसरे के करीब थे। रितिका को अच्छा लग रहा था रितेश के इतना करीब होकर। थोड़ी देर के बाद सब बच्चे चले गए और रितिका वहां पर अकेली बैठी थी। रूम के अंदर कोई नहीं था। रितिका अकेले बैठकर आईने में अपना चेहरा देख रही थी। रितिका अपने बालों को स्कूल में जैसे छोटे छोटे रखा था वैसे करके बांधा था और आईने में देखकर कह रही थी, इस बार रितेश भी मुझे देखकर पहचान नहीं पाया। तभी रितेश दरवाज़ा खोलकर रितिका को बुला रहा था। तभी रितिका आईने के पीछे छुपी हुई थी। रितेश के आवाज़ सुनकर आईने के पीछे से बाहर आई। रितिका की टोपी पहनने की वजह से उसके छोटी छोटी बाल चुप गए थे। वो रितेश की आवाज़ सुनकर हड़बड़ा कर बाहर निकल आई थी। तभी रितिका बिल्कुल स्कूल टाइम के रितिका के जैसे दिख रही थी, जो रितेश का फ्रेंड था। रितेश रितिका को देखकर मन ही मन सोच रही थी, कहीं यह मेरी बचपन की दोस्त नहीं है ना? ये कैसे संभव है? मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है। रितिका रितेश के पास आते टाइम उसके माथे से टोपी नीचे गिर गया, उसके बाल सब बिखर गए। हड़बड़ाते हुए रितिका रितेश को पूछता है, तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो? रितेश मन ही मन सोच रहा था रितिका कुछ कहने के लिए, लेकिन कुछ कह नहीं पाया। उसके मुंह से कुछ आवाज ही नहीं निकल रहा था। फिर वह अपने आप को संभालते हुए कहा, रितिका मुझे थोड़ा काम है, इसलिए मैं यहाँ से जा रहा हूँ। और रितेश वहाँ से चला गया और रितिका भी घर आ गई। रितिका घर आने के बाद प्रयास को देखा दुखी मन से बैठा था। रितिका उसके पास गई और उसके पास बैठ गई।
तभी प्रीति भी आकर उन दोनों के पास बैठ गई। फिर प्रीति ने पूछा, भैया क्या हुआ है? क्या आपको मोहन पटना की मिला? प्रयास ने दुखी मन से कहा, नहीं मिला वह, मोहन पटनायक अपना घर बचकर कहीं चला गया है। रितिका नहीं कहा, भैया दुखी मत हो, सब कुछ ठीक हो जाएगा, हम दोनों हर टाइम आपके साथ हैं। रितिका के फोन से प्रयास ने पायल को कॉल किया और सब कुछ बताया। पायल सब कुछ सुनने के बाद कहा, प्रयास अब हम दोनों क्या करेंगे? प्रयास ने कहा, डार्लिंग तुम चिंता मत करो, मैं कुछ चेष्टा करके कहूँगा हम लोग क्या करेंगे। फिर प्रयास ने फोन रख दिया और उधर पायल ने भी फोन काट दिया। तभी पायल की मम्मी पापा मंदिर से पूजा करके आने जैसे लग रहे थे। सभी पायल के पापा ने पायल को बुलाया और कहा, पायल बेटा, मैं तुम्हारी शादी माइकल के साथ फिक्स कर दिया है, कुछ दिनों के बाद तुम दोनों की सगाई और शादी हो जाएगी। पायल ने गुस्से में कहा, पापा मैं किसी को प्यार करती हूँ, इसलिए मैं उस गुंडे माइकल से कभी भी से शादी नहीं कर सकती। उस माइकल जैसे क्रिमिनल के जीवन संगिनी में बनना कभी नहीं चाहती हूँ। पायल के पापा ने कहा, पायल मेरे बातों को कभी भी कोई भी आज तक मानने से मना नहीं किया है। तेरी इतना साहस हो गई है जो मेरी पसंद को न कह रही है। चुपचाप इस रविवार को सगाई के लिए राजी हो जा, नहीं तो मैं उस प्रयास को सब दिन के लिए रास्ते से हटा दूंगा। ये सब सुनकर पायल ने कुछ नहीं कहा और भागकर अपने कमरे में चली गई और दरवाज़ा बंद करके बेड पर लेटकर रोने लगी। इधर प्रीति के लिए ओम के माँ और पापा दोनों रिश्ता लेकर आए थे। हम आगे क्या हुआ जानेंगे नेक्स्ट चैप्टर में, तब तक इंतजार कीजिए। आगे क्या होगा? क्या प्रयास ढूंढ पाएगा मोहन पटनायक को? क्या रितिका और रितेश खेल में जीत पाएंगे? क्या प्रीति के फैमिली ओम से शादी कराने के लिए राजी होंगे? फिर प्रयास ने फोन रख दिया और उधर पायल ने भी फोन काट दिया। तभी पायल की मम्मी पापा मंदिर से पूजा करके आने जैसे लग रहे थे। सभी पायल के पापा ने पायल को बुलाया और कहा, पायल बेटा, मैं तुम्हारी शादी माइकल के साथ फिक्स कर दिया है, कुछ दिनों के बाद तुम दोनों की सगाई और शादी हो जाएगी। पायल ने गुस्से में कहा, पापा मैं किसी को प्यार करती हूँ, इसलिए मैं उस गुंडे माइकल से कभी भी से शादी नहीं कर सकती। उस माइकल जैसे क्रिमिनल के जीवन संगिनी में बनना कभी नहीं चाहती हूँ। पायल के पापा ने कहा, पायल मेरे बातों को कभी भी कोई भी आज तक मानने से मना नहीं किया है। तेरी इतना साहस हो गई है जो मेरी पसंद को न कह रही है। चुपचाप इस रविवार को सगाई के लिए राजी हो जा, नहीं तो मैं उस प्रयास को सब दिन के लिए रास्ते से हटा दूंगा। ये सब सुनकर पायल ने कुछ नहीं कहा और भागकर अपने कमरे में चली गई और दरवाज़ा बंद करके बेड पर लेटकर रोने लगी। इधर प्रीति के लिए ओम के माँ और पापा दोनों रिश्ता लेकर आए थे।
अब आगे ओम और प्रीति के प्यार ऐसे ही चल रहा था। दोनों एक दूसरे को अच्छे से जान चुके थे। ओम के पापा और मम्मी दोनों प्रीति को अपने घर के बहू बनाने प्रस्ताव लेकर आए थे। वरुण और जूही भी ये रिश्ता के लिए राजी थे। ये रिश्ता को लेकर दोनों परिवार बहुत खुश थे। ओम के माँ ये रिश्ता को लेकर सबसे ज़्यादा खुश थे। ओम के माँ बापा आकर वरुण और जूही के मिलकर बात करने लगे। ओम के पिता ये जानकर खुश है कि वरुण उनके कंपनी के क्लाइंट थे और तरुण एक इंस्पेक्टर थे। हॉल में एक सोफे पर ओम की फैमिली बैठे थे और एक सोफे पर जूही, वरुण और तरुण रूपा बैठे थे। प्रीति, रितिका दोनों रूम में थे और प्रकाश और प्रयास भी अपने अपने रूम में थे। पहले तो वरुण और जूही को थोड़ा अजीब लग रहा था क्योंकि ओम की फैमिली जूही के फैमिली से ज़्यादा रईस था और उन दोनों फैमिली का कास्ट भी अलग था। तभी ओम के माँ नीलिमा जी ने कहा, देखिए जूही जी और वरुण जी, जहाँ पर लड़का और लड़की दोनों एक दूसरे को पसंद कर चुके हैं, वहाँ हम लोगों का नापसंद करने के सवाल ही नहीं उठता है। और आप लोग अगर दहेज की बात कर रही है तो हमें आपसे कुछ नहीं चाहिए। अगर आप लोगों को ऐसा लग रहा है कि आप हमें कुछ नहीं दे रहे हैं तो सुनिए, आप हमें आप लोगों की दुनिया की सबसे अनमोल जायदाद को हमारे हाथों में दे रहे हो। एक माता पिता के हिसाब से आप दोनों आपकी बेटी के कन्यादान करें, ये हमारे लिए सबसे बड़ी बात है। इसके अलावा हमें और कुछ भी नहीं चाहिए। नीलिमा जी की बात सुनकर वरुण और उसके पूरे परिवार को बहुत अच्छा लगा। वरुण और जूही को खुशी हो रहा था कि उनकी बेटी इतने अच्छे परिवार में बहू बनकर जाएगी। ओम का पढ़ाई कंप्लीट हो गया था, इसलिए दो परिवार ने निष्पत्ति लिया था कि ओम पहले अपने बिजनेस के लिए ट्रेनिंग लेने दिल्ली जाएगा एक साल के लिए। फिर वह एक साल ट्रेनिंग कंप्लीट करने के बाद घर वापस आएगा, तब तक प्रीति का भी पढ़ाई कंप्लीट हो चुका होगा। फिर दोनों का धूमधाम से शादी कर देंगे। सब लोग इस प्रस्ताव से खुश थे, इसीलिए ओम नेक्स्ट दिन दिल्ली जाने वाला था, इसीलिए वह प्रीति के साथ थोड़े टाइम अकेले बिताना चाहता था। इसीलिए घरवाले उन दोनों के मन की बात जानकर प्रीति के रूम में दोनों को भेज दिया था। ओम जैसे ही प्रीति के रूम में एंटर हुआ, उसने फटाक से प्रीति के हाथों को खींच लिया और दरवाज़ा अंदर से बंद कर दिया। फिर वह प्रीति को तस्कर अपने बाहों में भर लिया और उसके बालों की खुशबू को अपने आंख में सुनने लगा। प्रीति भी ओम के प्यार को एक साल के लिए अपने दिल में बसा लेना चाहती थी। उसको तो रोना आ रहा था, लेकिन वह ओम को अपने वजह से कमज़ोर बनाना नहीं चाहती थी। अपने आंसुओं को रोक कर रखा था। ओम प्रीति के चेहरे को देखा और वह सब कुछ समझ गया। फिर वह प्रीति के होठों को चूमने लगा।
प्रीति भी ओम के होठों को चूम रही थी। दोनों जानते थे इसके बाद उन दोनों को एक साल तक इंतजार करना पड़ेगा। ओम ने प्रीति को अपने बाहों में उठा लिया और प्रीति के बेड पर लेटा दिया, फिर वह उसके ऊपर आ गया और शिद्दत से प्रीति के होठों को चूमने लगा। वो प्रीति को बहुत प्यार करता था, लेकिन उसे अपने बिजनेस को भी देखना पड़ेगा और प्रीति को दुनिया की सारी खुशी देना पड़ेगा। इसलिए उसे ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगा और एक साल के लिए प्रीति से दूर भी रहना पड़ेगा। थोड़ी देर दोनों एक दूसरे को चुम्मा फिर एक दूसरे से अलग हो गए और ओम ने कहा, जान, एक साल के लिए जा रहा हूँ, लेकिन लौटने के बाद तुम सिर्फ मेरे होगे। उसके बाद हमें कोई भी नहीं अलग कर सकता है एक दूसरे से। तुम अपना अच्छे से ध्यान रखना और रोज मुझे कॉल करते रहना। प्रीति एक आज्ञाकारी बच्चे के जैसे हाँ में सिर हिला रही थी, वह कुछ भी नहीं कह रही थी, क्योंकि वह अगर कुछ कहेगी तो अपने इमोशन को कंट्रोल नहीं कर पाएगी और फूट फूट कर रो देगी। फिर दोनों कुछ देर ऐसे ही बैठे रहे और बाहर आ गए। ओम के फैमिली सबको बाय बोलकर अपने घर चले गए। हम आगे क्या हुआ जानेंगे नेक्स्ट चैप्टर में, तब तक इंतजार कीजिए। आगे क्या होगा, क्या प्रयास ढूंढ पाएगा मोहन पटनायक को? क्या रितिका और रितेश एक दूसरे के दिल जीत पाएंगे? क्या प्रीति और ओम की शादी एक साल के बाद हो पाएगा या और कुछ मोड़ आना बाकी है? दूसरे दिन ओम बिजनेस ट्रेनिंग के लिए दिल्ली चला गया था, उसे छोड़ने प्रीति भी गई थी। दोनों लास्ट टाइम के लिए गले लोगे और ओम प्यार से प्रीति के माथे पर किस किया, फिर उसे बाय बोलकर दिल्ली चला गया। ओम के दिल्ली जाने के बाद प्रीति ने ओम की मां का ख्याल रखने लगी। नीलिमा जी भी प्रीति को बहुत प्यार करने लगी थी, वह प्रीति को अपनी बेटी की जैसे प्यार करती थी। ये देखकर वरुण और जूही बहुत खुश थे। दूसरी तरफ सीमा भी प्यार के नावों में पैर दे चुकी थी। सीमा पहली नज़र से राकेश को प्यार करने लगी थी। सीमा ने बहुत बार राकेश को प्रपोज किया था, लेकिन राकेश ने उसे हर बार ना कहकर सीमा के दिल को तोड़ देता था। लेकिन सीमा कभी हार नहीं मानती थी। उसको भरोसा था कि वह कभी ना कभी राकेश के दिल जीतेगी और राकेश उसके प्यार को कभी ना कभी ग्रहण करेगा। दूसरी ओर पायल खाना पीना छोड़कर रो रही थी। पायल की हालत देखकर उसकी मां ने उसके पापा से कहा, क्या आप मेरी बेटी की हालत आपके बहन की जैसे करना चाहते हैं? अगर मेरी बेटी की कुछ भी खेती होता है तो मैं भूल जाऊंगा कि आप मेरे हस्बैंड हो। इतना कहकर उसकी मां पायल के रूम की ओर चले गए। जाकर पायल के दरवाज़ा खटखटाने लगे और उसे दरवाज़ा खोलने के लिए कहा।
पायल बेटा, दरवाज़ा खोलो। हम आगे क्या हुआ जानेंगे नेक्स्ट चैप्टर में, तब तक इंतजार कीजिए आगे क्या होगा। क्या प्रयास ढूंढ पाएगा मोहन पटनायक को? क्या रितिका और रितेश एक दूसरे के दिल जीत पाएंगे? क्या प्रीति और ओम की शादी एक साल के बाद हो पाएगा या और कुछ मोड़ आना बाकी है? ये सब प्रश्न के उत्तर जानने के लिए पढ़ते रहिए मेरी प्यारी सी love story my lovely sweetheart, सिर्फ पॉकेट एफएम पर। दोस्तों, आप लोग पढ़ते हैं लेकिन कमेंट नहीं करते हैं। जब चैप्टर अच्छा लगता है तो कमेंट लिखकर बोलना चाहिए ना। रोज टाइम निकाल कर बड़ा बड़ा चैप्टर देती हूँ, लेकिन आप लोग एक भी कमेंट नहीं करते हो। एक दो दोस्तों को छोड़कर और कोई भी कमेंट नहीं करते हैं, इसीलिए लिखने के लिए मन नहीं होता है। आप लोग कमेंट करेंगे तो मुझे लिखने के लिए अच्छा लगेगा ना। छोटा लिखने पर जैसे आप लोग बोल रहे हैं वैसे ही अगर चैप्टर अच्छा लगे तो बोलना चाहिए ना। कमेंट जिन जिन लोगों ने किया है उनको बहुत बहुत धन्यवाद। हेलो फ्रेंड्स, आप लोगों को आज का चैप्टर कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना। आप लोगों को अगर चैप्टर अच्छा लगा तो प्लीज़ रिव्यू देना मत बोलना और कमेंट लाइक ज़रूर करना। आगे क्या होगा, क्या प्रयास ढूंढ पाएगा मोहन पटनायक को? क्या रितिका और रितेश एक दूसरे के दिल जीत पाएंगे? क्या प्रीति और ओम की शादी एक साल के बाद हो पाएगा या और कुछ मोड़ आना बाकी है? बहुत देर के बाद पायल ने दरवाज़ा खोला और उसकी माँ को अंदर आने दिया। पायल की माँ अंदर जाकर पायल को गले लगाया और कहा, पायल मेरी बच्ची, तू चिंता मत कर, मैं खुद जाकर प्रयास के पापा से बात करूंगी और तेरे और प्रयास की शादी करूंगी। पायल अपनी माँ की बात सुनकर खुश हो गई, फिर चेहकते हुए कहा, माँ आप सच कह रहे हो? आप प्रयास के घर वालों से बात करोगे और हम दोनों की शादी करवाओगे? पायल की माँ ने कहा, हाँ मेरी बच्ची, तुझे जिसमें खुशी मिलती है मैं तुझे वह खुशी लौटा कर रहूंगी। मैं अभी जाकर प्रयास के पापा से बात करती हूँ और तुम दोनों की शादी के लिए राजी करके आती हूँ। पायल की माँ इतना कहकर पायल के माथे पर प्यार से किस किया, फिर वह प्रयास के घर के लिए निकल गए। पायल बहुत खुश थी, वह उत्सुक से अपने माँ के वापस आने की रास्ता देख रही थी। उधर पायल की माँ जैसे प्रयास के घर पहुंचे तो तरुण को देखकर शौक हो गए और जो पहले मन में पायल और प्रयास के लिए शादी करने का मन बनाया था गुस्से में वहां से लौट आए। तरुण के फैमिली तो पहले से ही जानते थे, उन्होंने कुछ नहीं कहा। पायल अपनी माँ की आने के रास्ता देख रही थी, वह कुछ खुशखबरी सुनने के लिए बेताब थी। लेकिन जब उसकी माँ वापस आई तो खुश होने के बजाय अपने माँ को इतना गुस्से में देखकर पायल ने पूछा, माँ, आप इतना गुस्सा क्यों हो रहे हो? पायल की माँ ने कहा, पायल, तुझे प्यार करने के लिए और कोई नहीं मिला ये दुनिया में, हमारे दुश्मन के बेटे ही तुझे मिला प्यार करने के लिए। पायल अपने माँ की बात सुनकर हक्का बक्का रह गई और उसके माँ को एकटक देखने लगी। फिर उसने पूछा, माँ, आपके कहने का मतलब क्या है? आप सीधा सीधा बोलो, मैं कुछ समझ नहीं पा रही हूँ आपकी बात। वो लोग हमारे दुश्मन क्यों होंगे? हमारे साथ उन लोगों का रिश्ता क्या है? मैं तो प्रयास को बस पिछले कुछ दिनों से ही जानती हूँ। पापा के जैसे आप भी अगर नहीं चाहते हैं कि मेरी शादी प्रयास से हो तो सीधा सीधा मना कर दीजिए। बेकार में उन लोगों को हमारे दुश्मन क्यों बना रहे हो और मुझे झूठ क्यों बोल रहे हो? पायल की माँ ने कहा। हम आगे क्या हुआ जानेंगे नेक्स्ट चैप्टर में, तब तक इंतजार कीजिए। आगे क्या होगा? क्या प्रयास ढूंढ पाएगा मोहन पटनायक को? क्या रितिका और रितेश एक दूसरे के दिल जीत पाएंगे? क्या प्रीति और ओम की शादी एक साल के बाद हो पाएगा या और कुछ मोड़ आना बाकी है? पायल की माँ ने कहा, मैं तुझे क्यों बलूगी, मैं भी तुम्हें खुश देखना चाहती हूँ, लेकिन हमने तुझे एक बात छुपाया है। जो कल हम दोनों मतलब में और तेरे पापा बाहर मंदिर में जो पूजा करने गए थे, वह पूजा तेरे बुआ के पिंडदान करने गए थे। तू तब दो साल के थी जब तेरी बुआ की मौत उस प्रयास के परिवार के वजह से हुआ है। बहुत साल पहले की बात है, प्रयास के मामा रुद्र से तेरे बुआ सुलग्ना प्यार करती थी। हमारी बात ना मानकर रुद्र से इतना प्यार कर बैठे थे कि उसके साथ इंटीमेट होने से पहले हमारी बात एक बार भी नहीं सोचा। लेकिन उसके बदले में उनको क्या मिला? बदनाम लोगों की बातें इसकी वजह से इतनी नींद आ सह नहीं पाए। उन्होंने अपने आप को इस दुनिया से खत्म करने के लिए सोचा और आत्महत्या कर लिया। उस दिन से तेरे पापा अपने मानसिक भारसाम्य खो दिया और टूट गए थे, इसीलिए उन्होंने रुद्र को गोली करके मार दिया। उस दिन से उनके साथ जो मित्रता था वह शत्रुता में परिणत हो गया। इसलिए मैं बोल रही हूँ बेटी, जिस परिवार की वजह से और जिस लड़के के वजह से हमारे घर में सुख शांति खोए हो रहा है, तू उस लड़के को भूल जा, नहीं तो तेरे पापा को अगर पता चलेगा तो वह प्रयास को भी मार डालेंगे। तेरे पापा का गुस्सा अब तक शांत नहीं हुआ है। उन्होंने तेरी बुआ के डेड बॉडी के सामने शपथ लिया था कि वह उस लड़के का परिवार का नामो निशान मिटा देंगे। पायल अपनी माँ के सब बात ध्यान से सुना, फिर उसने कहा, ठीक है माँ, आपने जो जो बात कहा वह सब सही है, लेकिन आप मुझे ये बताओ, जो इंसान मेरे बुआ को इतना प्यार करता था अपनी जान से भी ज़्यादा, वह अपने प्यार को बदनाम क्यों करेगा? आप सब तो उन दोनों की शादी के लिए तैयार थे कि परिवार भी और हमारे परिवार दोनों उनके शादी के लिए तैयारियां भी करना स्टार्ट कर दिया था। फिर यह सब करके क्यों अपन आप अपने पैरों पर खुद कुल्हाड़ी मारेंगे? पायल की माँ ने कहा, फिर यह सब और कौन करेगा और सुलग्ना को बदनाम क्यों करेगा?
पायल ने कहा, मामा, शायद उनका और कोई दुश्मन होगा, मैं भी वन साइड लव हो सकता है, नहीं तो दोनों परिवार के मित्रता देखकर कौन ऐसा कर सकता है। पायल की माँ ने कहा, लेकिन रुद्र के मोबाइल से फोटो सब लेकर कौन वायरल करेगा? उसके फोन पर तो प्राइवेट लॉक होगा ना, उसको कौन खोलेगा और क्यों? पायल ने कहा, पासवर्ड खोलना क्या इतना असंभव काम है, नहीं तो वह और किसी को लगाकर फोटो खींच लिया होगा। पायल की माँ ने कहा, पायल, वह सब जो भी हो, लेकिन तू कुछ मत कर, बस चुपचाप बैठ। ये सब बातों में तू अपना दिमाग न लगाकर प्रयास को भूल जा। माइकल के साथ में तेरी शादी नहीं होगा, अब बस पढ़ाई कर मन लगाकर और किसी की बात को मन में मत ला। तेरी कॉलेज चेंज करवा दूंगी और मेरे फ्रेंड की बेटा अमेरिका में रहता है, मैं तेरी शादी उसके साथ करवा दूंगी। पायल अपनी माँ की बात सुनकर उसको गुस्सा आने लगा और कहा, डॉट डॉट डॉट, रहने दो आप, मेरे ऊपर आपको और इतना दया दिखाने की कोई ज़रूरत नहीं है। बचपन से इतना दया और प्यार दिखाए है कि आज तक मैं भूल नहीं पा रही हूँ। अब ये प्रयास ने जब से मेरे लाइफ में एंट्री किया था तब से आपके साथ मेरे थोड़ा रिलेशन ठीक होने आया था, लेकिन आपने तभी अपना रंग दिखाना शुरू कर दिया। मुझे लगा था आप पापा से थोड़ा अलग हो और आप मुझे प्यार करते हैं, लेकिन मेरा सोचना गलत था। आपने ये प्रूफ करके दिखा दिया, आप दोनों कभी नहीं बदल सकते, पहले जैसे थे अभी भी वैसे ही हो। I hate you, you are no more different from my papa. Payal की माँ ने पायल को समझाते हुए कहा, my child, just try to understand please. Payal ने कहा, हम आगे क्या हुआ जानेंगे नेक्स्ट चैप्टर में, तब तक इंतजार कीजिए। आगे क्या होगा, क्या प्रयास ढूंढ पाएगा मोहन पटनायक को? क्या रितिका और रितेश एक दूसरे के दिल जीत पाएंगे? क्या प्रीति और ओम की शादी एक साल के बाद हो पाएगा या और कुछ मोड़ आना बाकी है? पायल ने कहा, आप जाओ यहाँ से, मुझे आपके मुंह से कुछ भी नहीं सुनना है। उसकी माँ ने भी और कुछ नहीं कहा और पायल के रूम से चुपचाप चले गए। पायल के माँ जाते ही पायल ने दरवाज़ा बंद कर दिया और रोने लगी। प्रयास को पाने की इच्छा उसको धीरे धीरे कम होता लग रही थी। सुबह होते ही उसकी सगाई है। उसके पापा तो किसी की बात सुनने के लिए तैयार ही नहीं है, वह अब क्या करेगी? क्या वह अपने बुआ के जैसे आत्महत्या करेगी या सब दिन के लिए अपने घर को छोड़कर रात के अंधकार में कहीं गायब हो जाएगी? वह इतना कायर नहीं है जो आत्महत्या करेगी या छुपकर कहा जाएगी। उसके पापा के नेटवर्क बहुत लंबी है, जो वो कहीं भी जाए और छुप जाए उसे कैसे भी करके ढूंढ लेंगे।
सब सोचते सोचते पायल रो रही थी। उसने सोचा प्रयास को फ़ोन करके बात करेगी, लेकिन कैसे करेगी? रितिका या प्रीति के फ़ोन में कॉल करने के लिए प्रयास ने मना किया है क्योंकि कहीं उसके माँ को पता ना चल जाए। कुछ देर के बाद प्रयास का फ़ोन आया। पायल ने फ़ोन रिसीव करते हुए उसको रोते रोते सब कुछ बताया। प्रयास ने पालकी बस सब ध्यान से सुना और कहा, पायल, मुझे लगता है तुम्हें इस सगाई के लिए राजी हो जाना चाहिए और यह सगाई कर लेना चाहिए। पायल प्रयास के बाद सुनकर आश्चर्य हो गया और कुछ प्रयास के बाद बिना सुने पायल ने फ़ोन कट कर दिया और रोने लगी। पायल ने मन ही मन सोचने लगी, क्या प्रयासों उसे साथ टाइम पास कर रहा था? कितने आसानी से कह दिया सगाई कर लो, जिसके नाम सुनते ही मुझे जहर जैसा लगता है। उसके साथ सगाई कर लूं और मैं उसे अंगूठी पहनाऊं, इम्पॉसिबल। तभी फिर से पायल के फ़ोन बजने लगी और मोबाइल में फ़ोन कट करने जा रही थी, तभी उसने देखा कि उसके फ़ोन में उसकी फ्रेंड श्रेया की कॉल आ रहा है। उसने फटाक से कॉल रिसीव किया और रोते रोते सब कुछ श्रेया को बता दिया। श्रेया ने उसे समझाते हुए कहा, पायल, प्रयास बुरा लड़का नहीं है जो तुझे चीट करेगा और धोखा देगा। तू थोड़ा उसके ऊपर भरोसा रखो और इंतजार कर। अगर वह तुझे कह रहा है कि तुझे सगाई कर लेना चाहिए तो तू सगाई कर ले। पायल ने कहा, अगर वह कुछ नहीं किया तो मेरे और माइकल का एक दूसरे के साथ सगाई हो जाएगा। श्रेया ने उसे समझाते हुए कहा, पायल, तू हर टाइम अच्छा और पॉजिटिव सोच देखना, सब अच्छा ही होगा। अगर होगा तो सगाई होगा, शादी तो नहीं हो रही है ना जो तू इतना चिंता कर रही है। अरे लड़की शादी के मंडप से उठकर चली जाती है, ये तो सगाई है। पायल ने कहा, फिर ठीक है। श्रेया ने कहा, तू ज़्यादा चिंता मत करना, मैं कल सुबह तेरे पास तेरे घर पहुंच जाऊंगी। फिर दोनों ने फ़ोन कट कर दिया। पायल ने ये सब के बारे में थोड़ी देर सोचा और इत सोचने के बाद एक ही डिसीजन लिया और फिर वह अपने पापा के कमरे में चली गई। अपने पापा के कमरे में जाकर पायल ने अपने पापा से कहा, मैं इस सगाई के लिए रेडी हूँ, मतलब मैं माइकल से सगाई करना चाहती हूँ। पहले तो पालकी बाबा ये सुनकर सोक्ड हो गए, फिर वह खुश होकर मन में सोचा और अपने आप को कहने खुश होते हुए अपने आप को कहने लगे, जो भी हुआ अच्छा हुआ, मुझे ज़्यादा मेहनत नहीं करना पड़ा। अगर मेरी बेटी राजी नहीं होती तो पता नहीं मुझे मैं क्या करता, लेकिन शायद मुझे और कुछ करना नहीं पड़ेगा, मैं जो चाहता हूँ वह अपने आप हो जाएगा। फिर उन्होंने पायल को अपने गले लगाते हुए कहा, हम आगे क्या हुआ जानेंगे नेक्स्ट चैप्टर में, तब तक इंतजार कीजिए। क्या पायल माइकल से सगाई कर लेगी? प्रयास ने क्यों कहा पायल को सगाई करने के लिए? क्या प्रयास सब कुछ ठीक कर पाएगा? आगे क्या होगा? क्या प्रयास ढूंढ पाएगा मोहन पटनायक को? क्या रितिका और रितेश एक दूसरे के दिल जीत पाएंगे? क्या प्रीति और ओम की शादी एक साल के बाद हो पाएगा या और कुछ मोड़ आना बाकी है?